बट वो मैंने देखा कि अभी वो अभी ना लोगों के पैसे बहुत बने हैं। दो साल का कोविड ने ना मतलब अच्छा कॉन्फिडेंस दे दिया लोगों को और ग्लोबली भी ऐसा कुछ नहीं है। अच्छा ग्लोबली गलत भी है तो एक नॉइज और आती है, इंडिया बेस्ट है।
हम्म वो तो है इंडिया देखिए आउट परफॉर्म तो कर रहा है इंडिया।
इंडिया मतलब उस उस their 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 loss is our gain, उनकी पेन हमारी गेन है, सब है। अब ये कंफर्ट देता है ना, मैं होल्ड करूंगा ना पोजीशन। जब मुझे सारे विवेक आगे बोलेंगे इंडिया बेस्ट है बेस्ट है बेस्ट है, तो मैं क्यों बेचूं माल फिर?
<laughs> हम सब जानते हैं कि रिटेल इन्वेस्टर फाइनली मार्केट में पैसा खो के जाता है। ये एक रियलिटी है, शायद आपको पसंद नहीं आ रहा होगा ये बात, शुरुआत में ये कर दी मैंने, बट जो फैक्ट है वो तो फैक्ट है। अच्छा, इसका कोई ना कोई रीज़न तो होगा ही ना, ऐसे ही थोड़ी ना ये फैक्ट एक फैक्ट बन के बैठा है और हम सब उसको एक्सेप्ट करके बैठे हैं। दोस्तों, आज के Face2Face के अंदर में इस पे चर्चा करने वाले हैं कि क्यों रिटेल इन्वेस्टर पैसा खो रहा है और क्यों और क्या तरीका हो सकता है कि एक रिटेल इन्वेस्टर को पैसा खोने से रोका जाए, क्या सही तरीका है, क्या हमको पैसा निकाल लेना चाहिए मार्केट से, क्या पैसा हमको कंपाउंडिंग करना चाहिए, कितनी सारी बातें होने वाली है। क्योंकि आज मेरे साथ जो जुड़े हैं वो मार्केट में तीस साल से है और एकदम सीधी बात करते हैं, समझ की बात करते हैं, तो मज़ा आने वाला है इस Face2Face में। लास्ट तक देखिएगा, एंजॉय कीजिएगा। मेरे जो गेस्ट है उनका नाम है Ashu Madan. Ashu sir, welcome.
Thank you so much Vivek, it's it's my pleasure to be here with you.
बहुत दिन से इंतज़ार था कि कभी मौका मिलेगा।
मुझे मुझे भी था मुझे भी था एक्चुअली आई थिंक शायद हमारी बात दो साल से चल रही है और समहाउ मटीरियलाइज नहीं हो पा रहा था, क्लिक नहीं हो पा रहा था।
हम्म
I think probably my bad luck, so I am happy to be here with you.
देखिए, आपके लिए हमने नया स्टूडियो बनाया पूरा, एकदम ब्रांड न्यू किया। आशु सर आएंगे तो उनसे एकदम खुल के बात करनी है, तो एकदम मस्त सा स्टूडियो होना चाहिए।
नहीं नहीं, thank you so much and I think I I I feel privileged के नए स्टूडियो की इनॉग्रेशन मेरे साथ हो रही है।
Fantastic, thank you. So Ashu sir, जितना आपको टीवी में देखा है, जितना आपको सुना है, आपसे निकाला बहुत कुछ जा सकता है। और आप एक बहुत अच्छी बात है कि आप दिल से बोलते हैं and you speak the language which is very relevant for retail investor. आपने देखा है पेन, गेन्स, सब कुछ देखा है रिटेल इन्वेस्टर का। तो थोड़ा आपका जर्नी के बारे में जानेंगे। आपका तीस साल का एक्सपीरियंस है मार्केट का, तो एक just run through your journey कि आपने क्या क्या किया है मार्केट के अंदर में, फिर उसके बाद चलेंगे एक एक कॉन्स्टिट्यूशंस पे।
Okay, so Vivek, um, like you rightly said, I have spent uh, uh, 30 years in this market, more than 30 years, और वो शायद मैं भी हर्षद मेहता टाइम का प्रोडक्ट कह सकता हूँ। और वो इतने उतार चढ़ाव मार्केट में देखे ना, तो uh, इस मार्केट में सबसे बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है, आपने भी कभी मार्केट में काम किया होगा और भी जो मार्केट पार्टिसिपेंट्स है ना, जो other side of the table है, मतलब this side of the table है, उनसे पूछो, उनको ना आ, कई बार इस तीस साल या बीस साल या पच्चीस साल की जर्नी में ये ये ख्याल आया होगा यार कि कहाँ फंस गए यार हम ये, मतलब ये जब मंदी आती है कहाँ फंस गए यार, कि what have we done के यार हम यहाँ फंस गए।
हम्म हाँ। हम्म।
क्योंकि market एक ऐसी चीज़ है कि इसमें जब आप कुछ साल स्पेंड कर लेते हो ना तो और कुछ नहीं कर सकते, मतलब फिर आप market, और मैंने अपने करियर में देखा कि बहुत सारे लोग जो market छोड़ के गए जब खराब हुई या आगे उनको विजिबिलिटी नहीं दिखी, कोई रियल एस्टेट में चला गया, छः महीने, एक साल, दो साल, तीन साल, सब वापस आने की फिराक में रहते हैं।
और कुछ नहीं कर सकते। करेक्ट। हम्म।
तो ये हम सब ने एक्सपीरियंस किया है। तो मेरे साथ भी वो ऐसे बाउट्स आए कि बहुत बार लगा यार क्या कर लिया, लेकिन ऐसे भी आते थे जब लोग आके पूछते थे what have you done to reach here, तो वो भी अच्छा लगता था कि सर आपने ऐसा क्या किया जो हम नहीं कर पा रहे या करना है जो रीच है।
हम्म।
तो वो सारी चीज़ें market में होती है जो इन्वेस्टर के साथ भी होती हैं, मतलब both sides of the table it happen.
हाँ।
तो फिर तब से लेके आज तक सिर्फ market market. So I genuinely drink eat sleep stock market. It is not a phrase और ए डायलॉग, बट मैं चौबीस घंटे market ही रहता हूँ, मतलब मेरा पैशन है। और जो market रिलेटेड लोग हैं मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं मैं उनसे ना बहुत जुड़ा हुआ फील करता हूँ। सो, क्योंकि मैं I have always been on the working side, मैं कभी कोई प्रॉप ट्रेडर नहीं रहा या कोई पर्सनल पोर्टफोलियोज नहीं रहे या पर्सनल trading नहीं रही है।
हम्म। हम्म।
तो मैं हमेशा क्लाइंट के साथ ना, मतलब वो वो साइकोलॉजी, वो फीलिंग, वो इमोशन, उसकी रिक्वायरमेंट, उसकी अंडरस्टैंडिंग, वो बहुत ज़्यादा है। So I have virtually lived with my life with clients.
सही है। तो आप, क्योंकि you have not been a trader yourself, but आप trading कॉल्स बहुत अच्छा देते हैं, तो इसी से चालू करते हैं कि क्या अच्छा एनालिस्ट या कोई आइडिया जनरेट जो करता है उसको ट्रेडर होना ज़रूरी है, या एक्चुअल में अगर वो ट्रेडर नहीं है तो बेटर आइडिया जनरेशन कर सकता है?
हाँ, मुझे तो लगता है कि ये धीरे धीरे इस ये market जो है, आई थिंक आई मीन अगर आप एक आइडिया की बात कर रहे हैं तो मतलब if you are connecting the, if I I am able to connect the dots कि अगर वो आइडिया को आप लॉन्ग टर्म वाला बात करना चाहते हैं या वर्सेस ट्रेडर जो शॉर्ट टर्म होता है, तो मुझे मेरे अंदर कहीं वो trading मेंटालिटी है और वो trading मेंटालिटी इसी market ने सिखाई है, इसी market ने।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
जैसे अभी आपने मेरी थर्टी इयर्स की जर्नी की बात की, तो एक टाइम पे हर्षद मेहता में बुल रन आया, पैसे बने कुछ लोगों के या बहुत लोगों के, उससे बहुत ज़्यादा लोगों को उसके बाद नुकसान हुआ।
हाँ। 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 हम्म हम्म।
सेम चीज़ वो जो केतन पारेख स्कैम वाला बूम था या जो टेक्नोलॉजी बूम उसको कहो, बहुत लोगों के पैसे बने, उसके बाद उससे बहुत ज़्यादा लोगों के पैसे टूट गए, राइट।
हम्म।
सेम 2007-8 का जो क्रैश आया, 2008 22 जनवरी में जो क्रैश स्टार्ट हुआ था, उस दौरान भी तीन चार साल में लोगों के बहुत पैसे बने, बहुत लोगों के बने, लेकिन उससे बहुत ज़्यादा लोगों के बहुत ज़्यादा चले गए।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो अगर ये ये जर्नी जब मैं बार बार देख रहा हूँ तो मुझे लगता है कि अगर सही टाइम पे market से निकला ना जाए, अभी trading क्या होती है ऐसी एक एक मुझे लगता है कि एक एक टाइम स्पेन जरूर होना चाहिए।
हाँ।
मैं एक बोलता हूँ, एक सक्सेसफुल ट्रेडर या इन्वेस्टर वो है जो देखो एक घंटे वाला ट्रेडर भी है, एक दिन वाला भी है, एक वीक वाला भी है, एक मंथ वाला भी है, एक साल वाला भी है, पांच साल वाला भी है, वो भी एक पांच साल, एक कोई एक टाइम होराइजन हो।
हम्म।
मैं बोलता हूं कि एक सक्सेसफुल आदमी वही है जो घर वो पैसे ले जा सकता है जो दिन में एक बार, हफ्ते में एक बार, महीने में एक बार, छह महीने में एक बार, एक साल में एक बार, तीन साल में एक बार ये कह दे कि आज मैं खाली हो गया।
क्या बात कर रहे हैं? तो फिर वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग उसमें तो आदमी खाली नहीं होता कभी।
मैं मैं इन्वेस्टिंग क्यों कर रहा हूँ? पैसा बनाने के लिए।
हाँ हाँ।
जब मेरा पैसा बन गया, अगर मैं घर लेके नहीं जाऊंगा तो गारंटेड ये market आपसे वापस लेगी लेगी।
सही, एक ये ठीक है, मतलब ये सोच अच्छी है, बट
और ये हर, मैं एग्जांपल्स देके बता सकता हूँ, मैं अपने तीस साल की जर्नी में बता सकता हूँ कि हर बार market ने पैसा वापस लिया है, हर बार थीम चेंज होता है। देखो, अगर आप उससे भी पहले की जनरेशन की बात करेंगे कि जिसने ब्रुक बॉन्ड ले लिया था, हिंदुस्तान ले, ले लिया था, लिप्टन ले लिया था, सब मर्ज होके कॉलगेट, वो तो सब कहानियां मैंने अपने दादाजी के टाइम की सुनी है, मैंने रियल में देखी नहीं है।
हम्म। हाँ। हम्म।
मैंने तो रियल में देखा कि हर बार जिसने जो स्टॉक लिए, कभी हर्षद मेहता के टाइम पे एसीसी हीरो बना, वो जीरो हुआ, उसके बाद वो पेंटाफोर, सिल्वर लाइन और दुनिया भर के सत्यम और ये सब हीरो बने, वो जीरो हुए।
हाँ।
उसके बाद आरकॉम, डीएलएफ और ये मतलब बहुत जब टेक्नोलॉजी और रियल एस्टेट बूम आया, वो हीरो हुए, वो जीरो हुए। तो कोई थीम परमानेंट नहीं था। मतलब आज से अगर थर्टी इयर्स पहले की मैं और पहले की बात करूं तो आप कह सकते हो कि ऐसे थीम्स market में थे, कॉलगेट और ये हिंदुस्तान लीवर, यही हम बात करते हैं, आईटीसी जो पड़े रह गए उनके पैसे बन गए।
हाँ हाँ। हम्म।
उसके बाद तो जितने लोग दादा बनते गए वो तो अपने पोतों के लिए कुछ नहीं छोड़ के जाते। उनका तो अगर गलत स्टॉक फंस गया, और जो पिछले दस साल के दादा हैं जिसमें जिसके पास येस बैंक भी होगा या डीएचएफएल भी होगा या आईबोल हाउसिंग होगा, हर दस साल में नए दादा बनते हैं ना एज के साथ, तो क्या छोड़ के जाएंगे वो।
हाँ। हाँ।
सो लॉन्ग टर्म में मतलब इन जिस रैपिड चेंजिंग एनवायरनमेंट थीम्स चेंज हो रहे हैं, तो you can not be as passive as you use to be, और विच इज जिसके लिए बुक्स लिखी गई हैं कुछ है। तो मुझे लगता है कि आप अपना होराइजन, मैंने एक दिन वाला भी बोला, तीन साल वाला भी बोला, पांच साल वाला, कभी भी मुझे अच्छा एक बात बताओ, कोविड में पूरे लोग आए, कोविड में बहुत सारी जनरेशन आई, या किसी ने कॉल ली हो, हम रिसेंट की बात करते हैं क्योंकि जो लोग सुन रहे हैं वो आई थिंक वो करंट जनरेशन है जिन्होंने लास्ट दो तीन साल में market में बहुत एक्टिव किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन सब ने लगाए दस हजार पे इंडेक्स पे, बारह हजार पे, आठ हजार पे, किसी ने कम पे ज्यादा पे, एक टारगेट लेके कि मेरा पचास परसेंट पैसा बढ़ जाएगा तीन साल में या दो साल में या चार साल में, तो मेरे को बड़ी अच्छी रिटर्न आ जाएगी।
हम्म हम्म। हाँ हाँ।
आपका पैसा एक सौ पचास परसेंट बढ़ गया, दो सौ पचास परसेंट बढ़ गया डेढ़ साल के अंदर।
हम्म।
भैया आपको भगवान ने वाइंडफॉल दे दिया। अब भगवान ही थोड़ा आपका माल बेच दे के देंगे, घर लेके जाओ पैसा। अगर आप पैसा नहीं लेके जाओगे तो आप यहीं पे पैसा दे के जाओगे सारा का सारा। एवरी टाइम, एवरी टाइम मैं थीम्स की बात कर रहा हूं, और करंट थीम्स क्या है? ईवी,
हम्म हम्म।
ईवी, पावर, मतलब रिन्यूएबल एनर्जी।
हम्म।
हर बार ऐसा कोई थीम आता है। टाटा पावर पचास रुपए का ढाई सौ हो गया, कुछ भी हो सकता है।
हम्म।
और अब, अब अगला आएगा ये तो हजार रुपए हो जाएगा जी, मतलब market की लैंग्वेज है, हजार नहीं हजार रुपए हो जाएगा, है ना।
हम्म हम्म। <laughs>
तो market जार्गन क्यों हो जाएगा भाई? पांच गुना हो गया। अब नई जनरेशन आएगी उसमें फंसेगी क्योंकि ईवी नाम है, ईवी, ये ईवी बनाता है, ये ईवी की बैटरी है, ये ईवी के बैटरी का चार्जर बनाता है, ये उसका डब्बा बनाता है, ये डब्बे पे पेंट करता है, ये डब्बे का पेंट जहां होता है उस फैक्ट्री के बाद ठेला लगाता है, सबको प्लस कर लो बस आप।
हाँ। हम्म। हम्म।
ऐसे यही यूफोरियाज बनते हैं, इसी में लोग फंसते हैं और इसी में ज्यादा लॉस होता है। सो, मेरे को वो लॉन्ग टर्म में होता है क्योंकि अगर मेरी uh, मतलब जो आजकल की पब्लिक है, even if they are smart in this rapid changing world, क्योंकि पहले मार्केट में ना सब चीजें बनती थी, मतलब चीजें आगे बढ़ती थी, अब लाइफ में डिस्ट्रप्शंस आती हैं, डिस्ट्रप्शंस आ रही है, कब कौन सा थीम डिस्टर्ब हो जाएगा, right from the BlackBerry to various example disrupt हुए हैं ना, हमारे करंट जनरेशन में ही डिस्टर्ब हुए हैं।
हम्म। हम्म।
तो आप अगर घर पैसा नहीं लेके जा रहे तो मुझे लगता है कि आई थिंक मतलब this is the something which is a very painful area, जो मतलब मेरे को पर्सनली पेन होती है कि लोग पैसे, लोग कहते हैं कितनी बार आपको होगा यार कि विवेक पैसे कमा सकते हैं इस मार्केट में, हंड्रेड परसेंट कमा सकते हैं, घर ले जा सकते हैं, वो डाउट है मुझे।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ। नहीं, बट मुझे बताइए आशु जी, देखिए, there are two school of thought. One हो गया जो value investing school of thought है, जो पावर ऑफ कंपाउंडिंग की बात करता है। वो कहते हैं अगर आपने 100 से 102 कमाया तो 102 पे ही जब आप रखेंगे तो वो 102 105 होगा, 105 120 होगा। तो वो एक स्कूल ऑफ थॉट है जिसको आप टेक्स्ट बुक में आप Warren Buffett school of thought, हाँ <laughs> नहीं, लेकिन stock market भी एक तरीके का यू नो कंपाउंडिंग इम्पैक्ट तो देता ही है अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग करते हो।
वो तो इंटरेस्ट पे ही होता है, वो तो इंटरेस्ट पे ही होता है मेरे ख्याल से।
That's a school of thought. और सेकंड स्कूल ऑफ थॉट है कि जो आप कह रहे हैं कि भाई पैसा अल्टीमेटली हम कमाने के लिए यहाँ पर आए हैं, हम छोड़ के जाने के लिए नहीं आए यहाँ पे। तो आपका एक स्कूल ऑफ थॉट है which is like you keep on making money out of the market and use it for your consumption और for some other purpose, correct?
Whatever consumption, different kind of investment, different asset class, anything.
Hmm.
मैं तो कह रहा हूँ जस्ट एंजॉय लाइफ यार, live for today, seize the moment. मतलब कोविड के बाद तो अब तो ये रियलिटी हो गई है। पहले तो मूवी थी जिंदगी ना मिलेगी दोबारा, अब तो रियलिटी है ना।
हाँ।
मतलब we we all believe in that, we have felt that by losing family members या सबके साथ जो हुआ है कि नहीं यार कुछ भी हो सकता है, आज के लिए जियो। तो पैसा भी आज चाहिए, कल चाहिए, परसों चाहिए, सब कुछ लाइफ में चेंज हो रहा है मेरे आसपास, जनरेशन चेंज हो रही है, सब कुछ।
हम्म हम्म।
इन्वेस्टिंग दस साल वाली रहेगी विवेक, कैसे रह सकती है यार?
अब बट मुझे मुझे
This definition of long term, मतलब this itself is under question mark and circumspect.
हाँ।
And मैं मतलब I cannot bet my life, I this is a very aggressive statement, but मैं बता रहा हूँ in the times to come this investing definition of long term will change.
हाँ। हम्म हम्म।
मतलब ये मेरा बहुत स्ट्रॉन्ग बिलीफ है, विल चेंज. जब आज की डेट में हमारी पॉपुलेशन ऐसी हो गई है कि मैं आधा घंटा सोशल मीडिया पे नहीं हूँ तो मैं जिटरी हो जाता हूँ, मुझे रोज पार्टी करनी है, हफ्ते में करनी है, हॉलीडे पे जाना है, शॉपिंग करनी है, सब कुछ।
हाँ।
I am so media savvy के मतलब मैं जिटरी हूँ। मैं इन्वेस्टिंग दस साल की कैसे कर सकता हूँ, वो माइंडसेट ही इस जनरेशन का नहीं होगा। And generally who comes in this market, वो मिडिल क्लास ही है ना।
हम्म।
देखो एक आदमी आज एक लाख रुपए कमाता है, वो मार्केट में क्यों आता है?
हम्म। हम्म। हम्म।
एक दस हजार और बनाने हैं उस एक लाख पे, इसलिए आता है ना।
हाँ, करेक्ट है। हाँ, हाँ।
एक जिस जो एंड एंड एवरी वो अब एक लाख जो दस लाख वाला कमाने वाला भी है वो किस लिए आता है? एक अगला एक लाख रुपए बनाना है, ग्यारह लाख करना है, उसी के लिए आता है ना।
करेक्ट, करेक्ट।
तो उसके लिए आया और वो बन सकते हैं, बट वो जो एक्स्ट्रा लेने के लिए आया, जब वो इतना इन्वॉल्व हो जाता है उसके अंदर और वो बनते हैं, फिर जब उसको लगता है ना कि यार दस पे एक बन सकता है तो एक करोड़ पे तो एक लाख दस तो बैग बोरो स्टील ये सब कुछ, मतलब ये तो मॉडल ही बहुत अच्छा है।
हाँ।
It doesn't happen like that.
हम्म।
जो लाइफ की रियलिटी है वो डिफरेंट है, लेकिन जो आप बनाने आए हो वो आपको मिलेगा, उसको स्पेंड करो, उसको लेके जाओ।
हम्म।
लेकिन ये कंपाउंडिंग नहीं, आप कितने स्टॉक्स यार, मतलब पिछले दस साल में, पांच साल में, पंद्रह साल में हिस्ट्री उठा के देख लो, after every bull run and पिछले आठ महीने में भी have the stocks not corrected more than fifty percent?
Hmm hmm.
And good stocks, let's not name the stocks, good stocks. What is the definition of a good stock?
हम्म।
आज एक बहुत ही मदरहुड ऑफ स्टेटमेंट आती है, invest in good stocks for long term.
<laughs> हाँ।
आती है, हर एनालिस्ट है, मैं भी बोलूंगा to play safe very but Vivek please invest in good stock for long term, you will make money.
और सपोज वो बीस परसेंट गिर जाता है तो उसका एक्सप्लेनेशन क्या होता है?
घर अभी कॉन्ट्रैक्ट नोट घर नहीं पहुंचता तो गिर चुका होता है वो।
<laughs>
<laughs> मतलब कॉन्ट्रैक्ट नोट भी पोस्ट में, आजकल तो ऑनलाइन हो गया है।
या
पहले एक मेरी सेइंग होती थी, कॉन्ट्रैक्ट नोट घर नहीं पहुंचा और स्टॉक गिर चुका है। एनीवेज, अगर गुड स्टॉक है पहली चीज तो फिफ्टी फोर्टी फिफ्टी परसेंट घट ही नहीं सकता, मत ना, तो फिर वो गुड स्टॉक ही नहीं है।
क्यों सब मार्केट गिरेगा तो गिरेगा ही। अच्छा अच्छा।
फिर गुड देन देन अगर वो है, देन आई हैव टू, जो सब चीज कहते हैं कि you have to time the market, nobody can time the market, then skill is only to time the market.
हम्म।
जो सबसे बड़ा स्किल है जो पोजेस करना चाहिए आज की डेट में किसी भी ट्रेडर को, क्लाइंट को, एनालिस्ट को, प्रॉप ट्रेडर को, वो टाइम ही वो करना चाहिए। और मैं टाइम से हम बहुत कंफर्टली कहते हैं you can't time the market but this is how it should work.
या
हम वी एस्केप दी मतलब द मोस्ट डिफिकल्ट पार्ट और which is the most essential part to time the market. I think it this is the most difficult part but the skill is in that to time the market. मतलब मेरी क्या स्किल? अच्छा एक बात बताओ, मैंने एक सौ रुपए की चीज ली, वो चालीस परसेंट घट गया, अब और मेरा टारगेट था डेढ़ सौ होगा पचास परसेंट, अब साठ पे वो एक सौ बीस परसेंट बढ़ेगा तो जाके मेरा टारगेट आएगा।
हम्म।
मतलब ये मेरा कॉल था क्या? मतलब ये ये वैल्यू इन्वेस्टिंग है कि मतलब ये कह सकते हैं, but I think this is this is bizarre यार। मतलब मुझे ये ये चीज समझ नहीं आती है। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि या तो टाइम राइट करो या पैसे लेके जाओ। और हर चीज कम होती है, हर चीज बढ़ती है, और हर बार ये लगता है हर बुल रन में ये बुल रन डिफरेंट है, ये तो फंडामेंटल ड्रिवन है, ये लिक्विडिटी ड्रिवन है, ग्लोबल है, ये सेकुलर है, ये कॉम्प्रेहेंसिव है, सेम आर्गुमेंट्स आएंगे। लेकिन उसके बाद फिर पेरिल्स ऑफ बुल मार्केट, उससे ज्यादा पैसा लोग दे के जाते हैं।
अच्छा, एक बात आपने कही थी हम लोग जब बातचीत कर रहे थे कि बुल मार्केट के अंदर में सबसे ज़्यादा लोग पैसा खोते हैं, ये थोड़ा एक्सप्लेन कीजिए ना, ये कैसे आपने जजमेंट बनाया?
हाँ, जजमेंट नहीं, मैंने एक्सपीरियंस से बनाया है।
<laughs>
मेरे पास इसका ना मतलब वो चार्ट्स वाला डेटा तो नहीं है, ये वाला डेटा है। क्योंकि एक्चुअली क्या होता है कि हर बुल रन में जब आता है ना तो वो स्टार्ट तो होता है आ, अच्छा ओके मैं बताता हूँ बेयर मार्केट में क्यों क्यों नहीं लॉस होता। आज मैं ए, किसी स्टॉक का भी एग्जांपल दे सकता हूँ।
हम्म।
जैसे आ, आ, ओके मतलब एक बेयर मार्केट में कोई स्टॉक होता है वो आपको ना टाइम वाइज फ्रस्ट्रेट करता है।
हम्म।
मतलब ऑलरेडी गिरा हुआ स्टॉक है, अब आई यस बैंक तेरह रुपए है, ठीक है, तेरह रुपए में आप ले लो, दो महीने पहले भी तेरह था, तीन महीने पहले भी तेरह था, और शायद अगले एक साल भी तेरह रहेगा, तो आपको लॉस कहाँ होगा?
हाँ, हाँ, हाँ।
वो बेयर मार्केट में है ना, वो आपको फ्रस्ट्रेट कर रहा है, आपकी पेशेंस टेस्ट कर रहा है, टाइम करेक्शन में है, वो आपको लॉस तो नहीं कर रहा ना।
हम्म।
जिसने तीन महीने या ढाई महीने पहले एक सौ पचास रुपये में सेल ले लिया, वो सत्तर रुपये रह गया।
So this is the definition of, क्योंकि वो बुल मार्केट में था, क्योंकि वो मेटल मैनिया चल रहा था कि कमोडिटी साइकिल अभी तो चालू हुई है, दस साल के बाद आई है, अभी तो तीन चार साल चलेगी।
हम्म।
Then again though that euphoria around like EV theme के मेटल्स के, मतलब I am not commenting on sale और anything, but all I am saying is example दे रहा हूं कि what is the example, why people. अब सेल में तो जिसने वो लिया, इस तेरह रुपए में जाने में क्या वो बारह भी नहीं होता, चौदह भी नहीं हो रहा, that's okay, but that's in a bear market.
हम्म।
जो बुल मार्केट होता है उसमें तो फिफ्टी परसेंट ड्रॉप हो गया,
तो मैं ये मान सकता हूँ क्या कि बुल मार्केट में exit strategy बहुत इंपॉर्टेंट है और बेयर मार्केट में एंट्री स्ट्रेटजी बहुत इंपॉर्टेंट।
हंड्रेड परसेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बेयर मार्केट में आपको सिर्फ टाइम राइड करना है, टाइम राइड करना है।
हम्म।
बुल मार्केट में one has to be alert like a hawk कि कब ये खत्म हो जाएगी। बुल मार्केट में nobody will come and will come and knock your door कि भाई अब ये मैं खत्म होने वाली हूँ, अब आप निकल जाओ। लेकिन जो हम जैसे लोग हैं ना, जो मतलब मैं नॉर्मल वन, हमको लगता है नहीं यार इस बार मैं समझ जाऊंगा, इस बार नहीं मैं लॉस करूंगा, इस बार मुझे पता चल जाएगा। और इसके लिए मैंने, मेरे पास सिर्फ एक फिलॉसफी है, एक सिंपल फिलॉसफी है सारी दुनिया के लिए कि आप जब तक पैसे बना रहे हैं बनाते रहिए, बनाते रहिए, ये लेंगे, दूसरा लेंगे, तीसरा लेंगे, चौथा लेंगे, ऊपर जाएगा, बढ़ता रहिए। Vivek, and I am telling you this is the only philosophy, trust me.
हम्म।
जिस दिन आपने जितना पैसा बनाया है उसका दस परसेंट, पांच परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, थर्टी परसेंट कुछ भी उड़ गया ना धीरे धीरे, that is the crime patrol Dastak, निकल जाओ, लॉक स्टॉक बैरल निकल जाओ।
हम्म। हाँ।
वो सेवेंटी जो आपने कमाया है वो ले, नो लेके निकल जाओ, नहीं तो वो आखिरी वाला, नहीं ये मेरा ऊपर आएगा तो ये तो विवेक ने बताया हुआ है, नहीं ये तो आशु की फंडामेंटल पिक थी, यार ये तो अच्छा स्टॉक है अभी ये है। कुछ भी स्टोरीज आपके माइंड में चलती रहेंगी क्योंकि और you you are so conditioned by the bull market ना, जो आसपास ये हो जाएगा वो हो जाएगा, हजार रुपए वाली बातों से आपसे वो माल बिक नहीं पाएगा। तब आपको वो लास्ट पोर्टफोलियो नहीं देखना, लास्ट एंट्री पॉइंट नहीं देखने, वही पैसा बचा के लेके जाओगे जब आपके एक्स प्रॉफिट में से ten, twenty, thirty up to you, मैं कह रहा हूं फिफ्टी भी आप ले जाओ, otherwise you will hundred percent end up losing more जो आपने बनाया।
एक्चुअली आप प्रॉफिट की बात कर रहे हैं, अभी तो कैपिटल का पचास परसेंट ले जाने की नौबत आ गई है किसी पर।
कैसे आ गई मुझे आ, मुझे ये समझ नहीं आ रही, लेकिन मैं बता रहा हूं विवेक, और कोई थंब रूल नहीं है।
हाँ।
जो पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स हैं जो आते हैं, इन्वेस्टिंग होनी चाहिए पिरामिड,
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे जैसे ऊपर जाए आप कम करते जाओ, होती है ऐसे।
हाँ।
जब मैं दस लाख लेके आया कोविड के बीच में, मेरे बीस लाख, बीस लाख हो गए, अब मैं अगला पचास ले आया, अरे यार दस के बीस होते हैं तो इससे अच्छा तो कोई काम ही नहीं है।
हाँ। हाँ। सही है।
तो मार्केट तो भी तेज है, सब कुछ है, ग्लोबल लिक्विडिटी, पैसा, ये सब, मतलब क्या। अब उसको जो पचास लाख पे बीस परसेंट या चालीस परसेंट भी चला गया, जो हंड्रेड परसेंट था उसका हंड्रेड तो चला गया ना वो वाला, क्योंकि उसने ये इन्वेस्टिंग की थी, ये नहीं थी।
हम्म, हम्म।
और ये होती है, everybody gets carried away, temptation आती है, इसको इसको मतलब कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है and it depends on the timing.
हम्म, हम्म।
So all I am saying is के नो अदर, ये एक बहुत ही ना इजी स्टेटमेंट होएगी, नीचे लो ऊपर बेचो, ये भी बड़ा आसान है। मतलब मैं भी कह दूंगा नीचे लो ऊपर, मुझे नीचे नहीं पता, मुझे ऊपर नहीं पता, मुझे नहीं पता।
हम्म।
आपने जब लिया, जब भी बेचा, जब आपके पोर्टफोलियो में डिप्लीशन शुरू हो गई है और वो इजी मनी चला गया और टफ होता जा रहा है और एवरी टाइम आप देख रहे हैं कि it is going down, discipline, discipline, discipline. कोई आपको एनालिस्ट नहीं चाहिए, कोई रिपोर्ट नहीं चाहिए, कोई फ्यूचर नहीं चाहिए। दैट इज द टाइम जो आपको वो कॉल लेनी पड़ेगी कि मुझे बेच जाना है, तो भी तो ही आप पैसे ले जा पाओगे, नहीं तो मैं गारंटी कहता हूँ आप पैसे नहीं ले जा सकते घर पर।
ये बात तो सही है देखिए, क्योंकि बुल मार्केट के अंदर में एडवाइस करने वाले लोग भी सडनली बहुत बढ़ जाते हैं, इन्फ्लुएंस करने वाले लोग बढ़ जाते हैं, तो हमको इतना इनपुट मिल जाता है सबसे कि हमारे अंदर में एक बायसनेस आ जाती है कि इसका भी सुन लो, इसका भी सुन लो, उसका भी सुन लो, फिर एग्जिट करने कोई आता ही नहीं बोले, कोई कहेगा नहीं।
हंड्रेड परसेंट आती है। कोई नहीं, एग्जिट करने के लिए कोई कहेगा ही नहीं कभी आप, कोई कहता ही नहीं आपको एग्जिट करने के लिए, क्योंकि आई मीन एक नॉर्मल टेंडेंसी है ना टू इन्वेस्ट। इन्वेस्ट मीन्स के पैसे लगाने हैं, पैसे लगाने, वो इन्वेस्ट करने का मतलब ही यही है कि पैसे लगाने हैं।
हाँ हाँ हाँ।
तो वो जो रोटेशन है या दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। सी ये चीज़ें हैं तो बहुत मुश्किल, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि देखो वो टॉप पे नहीं बिक सकता आपसे, आप पैसे नहीं घर नहीं ले जा पाओगे सारे के सारे, बट आप कोशिश करो कि ये आपको मैंने बताया ना जो दस्तक आपको आएगी, हंड्रेड परसेंट आएगी।
हम्म।
आप विवेक अगर आप खुद ट्रेड करते हो, there would be many number of trades when you execute and then you suddenly realize यार ट्रेड गलत हो गया।
हम्म, एम्पल।
बिल्कुल आता है, दस्तक आता है, बट उसको जो काटने की कला है ना कि यार निकलना है इससे, वो कभी-कभी आता है यार थोड़ा सा बढ़ जाए, थोड़ी ब्रोकरेज निकल जाए, थोड़ा अभी तो पैसे हैं, या मतलब कुछ भी, देयर आर टेन रीजंस जो आपको रोक देते हैं, वो वही नहीं रुकना।
हम्म। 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 एक्चुअली दोस्तों, थोड़ा कुछ मेरे लर्नर्स जो उनको लग रहा होगा कि एक हफ्ते पहले ही तो आपने वैल्यू इन्वेस्टिंग के गेस्ट से बात करवाई, तो मैंने कुछ you know, दिल्ली में <laughs>
नहीं नहीं, मैं वैल्यू इन्वेस्टिंग के खिलाफ नहीं हूँ, मैं, मैं सबको बोलता हूँ मैं वैल्यू इन्वेस्टिंग के खिलाफ नहीं हूँ, बट मैं बोल रहा हूँ कि जो जितना इंपॉर्टेंट लेना है उससे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बेचना है। मैं बेचने में एम्फेसिस इसलिए ज्यादा करता हूँ, लेना तो सबको आता है।
हम्म।
वैल्यू इन्वेस्टिंग के तो दस लेक्चर विवेक करा देगा और सौ लोगों आप मिल जाएंगे, लेकिन मेरा इंपॉर्टेंट मैसेज जो जरूर होता है, बेचना जरूर आना चाहिए। अगर आपको बेचना नहीं आता तो आपको लेने का हक नहीं है।
तो मैंने एक इन्वेस्टर जो है वो कैश मार्केट से अपना सेविंग्स को चैनलाइज करने के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा है। उसको ये बोला गया है कि भाई आप बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो एक प्रमोटर भी तो एक बिजनेस को लॉन्ग टर्म देखता है, तो आप भी देखिए। वो एक स्कूल ऑफ थॉट चले जा रहा है, राइट। और कुछ लोगों के लिए सक्सेसफुल भी है जिन्होंने पर्टिकुलरली इस चीज़ पे एकदम फोकस करके काम किया है। पर रिटेल इन्वेस्टर के लिए शायद वो इतना वर्क नहीं किया। अगर मैं 20 साल का रिटेल इन्वेस्टर का जर्नी देखूं, और मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रहा, I am just trying to diagnose the problem कि retail investor have not made money in India last 20 years. HNIs have made money, institutions have made money, service providers have made money, but retail has not made money.
Yes, yes.
तो थोड़ा उस पर मैं आपसे बात करना चाहता हूँ कि क्या रीजन है कि रिटेल इन्वेस्टर क्यों नहीं पैसा बनाता है?
यही जो मैंने आपको रीज़न बताया, बिकॉज, uh, वो बेयर मार्केट में ना नहीं आता वो re-, retail investor. There are very few people. देखिए इंडिया में ना, uh, सबसे बड़ी, uh, प्रॉब्लम, uh, मतलब सबसे अच्छी बात यह है पैसा बहुत है।
हम्म,
मतलब सब, सब कहते हैं ना पैसे की कमी है, पैसा बहुत है।
हम्म,
मैं हर छोटे शहर बड़े शहर जाता हूँ, हर लोगों, सब लोगों से मिलता हूँ, सारे बिजनेसेस को क्लोजली वॉच करता हूँ। इंडिया में जेन्युइनली पैसे की कोई कमी नहीं है। एक साइड हम कहते हैं कि बिलो पॉवर्टी लाइन या बहुत गरीबी है या there is a, uh, agriculture sector हो, हो के सब कुछ, लेकिन जो इन्वेस्टिंग पॉपुलेशन चाहिए बहुत पैसा है।
हम्म,
सिर्फ जहाँ पे हमारे साथ क्या होता है वर्ल्ड ओवर, मतलब बाहर हो यहाँ हो, जिस एसेट क्लास में, जिस एसेट क्लास में सेफ्टी और रिटर्न सबसे ज़्यादा दिखती है ना, वहाँ पे ऐसी भीड़ आती है, ऐसी भीड़ आती है। वो जब भीड़ आती है ना तो वो एक रिटेल है जो 10% रिटेल है, वो भी होगा जो बड़ा लॉन्ग टर्म है जो हर सीजन में रहता है, बट उसमें जो 90%, and that happens with every asset class, not just with equity, real estate.
हाँ,
आप ये देखो कि आज से सात आठ साल पहले 2012, 13, 11, 12, 13, when the market was dull और सब खराब लगता था, मतलब on this side of the table and that side of the table सारे के सारे, मतलब हमारे कितने लोग एम्प्लॉय छोड़ के गए, रियल एस्टेट ब्रोकर बन गए।
हाँ,
कोई रियल एस्टेट ब्रोकर बन रहा है, कोई रियल एस्टेट डेवलपर बन रहा है, कोई रियल एस्टेट ट्रेडर बन रहा है, कोई रियल एस्टेट कोलैबोरेटर बन रहा है।
हम्म,
मतलब ये सारी चीजें तब क्यों हुई थी? यूफोरिया रियल एस्टेट का। आप देखो 8 साल तक रियल एस्टेट ही नहीं बढ़ा, माल नहीं बिकता था किसी का।
हम्म, हम्म,
So any asset class where you get lot of confidence and comfort, India को, इंडियन पॉपुलेशन को मिले, सब घुस जाते हैं वहां पे।
हम्म।
और जब वो वहां घुसते हैं means that is the last leg.
ये चिट फंड एक क्लासिक केस है।
बिल्कुल है,
इंडिया में कितने ग्राउंड लेवल पे चिट फंड्स उभर गए बिकॉज फलाना गांव वाले ने कॉन्फिडेंस दे दिया कि मैं तो हूं ना, मेरे, मेरे पर भरोसा रखिए।
बिल्कुल।
हम्म।
और for example any other Ponzi schemes, वो 10 20 50 लोग बनाते हैं, जब वो 50 500 को लेके आते हैं, that is the end of the time.
और any other Ponzi scheme, correct. हम्म,
तो इसीलिए वो 50 जब 500 होते हैं तो उसी को हम रिटेल कहते हैं।
हम्म,
और वो यही मैं कह रहा हूं, हर एसेट क्लास में रियल एस्टेट 8 साल एक पैसा नहीं बढ़ा, वर्चुअली नहीं बढ़ा रियल एस्टेट। सब लोग उसमें स्टक हो गए, ट्रेडर्स भी, मतलब किसी का पैसा फंस गया, किसी के प्रोजेक्ट्स फंस गए, किसी के, आप देखो कितने बिल्डर्स आर, मतलब कितने लिटिगेशन चल रहे हैं।
हम्म,
So what has happened again, is it a bad, bad asset class real estate? बस सब कहते हैं रोटी कपड़ा मकान, यार मतलब मकान तो सबसे पहली चीज होती है।
हम्म, हम्म,
It is one of the safest investment that have, have they not, people have not lost money, 100% yes have lost money. तो यही प्रॉब्लम है रिटेल की कि जब वो होता है, क्रिप्टो में क्या हो रहा है, the global Ponzi scheme which I say, मतलब again I get trolled by this के ये सब, it's a global Ponzi scheme, it's a matter of time, किसमें कब क्या।
हम्म, हम्म,
अभी उस दिन मैं एक रिपोर्ट देख रहा था कि क्रिप्टो में भी what you, what you said कि trader, user, service provider, exchange सबको लॉस हो रहा है।
जी।
तो मतलब मुझे क्या करना है इसके अंदर?
तो ये रिटेल इन्वेस्टर का एक देखिए, आप अपने जितना भी बोल दे रिटेल इन्वेस्टर को भी, दे आर गलिबल। उनको देखिए पैसा से पैसा बनाना है, तो उनको जहाँ पर रे ऑफ होप नज़र आ जाता है, क्योंकि उनको अल्टीमेटली अपने एफडी को बीट करना है, उनको घर खर्चा को और बेटर लाइफस्टाइल बेटर जीनी है, तो जहाँ उनको रे ऑफ होप दिख जाता है वहाँ वो लोग घुस।
बिल्कुल करना है। तो एफडी को बीट करने के लिए ऑप्शन trading है ना।
अच्छा, वो <laughs> नहीं, ऑप्शन trading तो वो अपने आप में बहुत बड़ा मतलब अलग ही जानवर है, इस पर भी बात करेंगे हम लोग।
<laughs> हाँ वो तो ये yes that's a different animal altogether.
हाँ, क्योंकि किसी
बिल्कुल करेंगे, लेकिन देखिए अभी भी कोविड में द पीपल हु एंटर्ड, आप बताओ आपको पचासियों लोग, हजारों लोग मिले होंगे जिन्होंने पैसे बनाए बनाए हैं ना, लेकिन अब वो संभाल पाए कि नहीं, क्वेश्चन इज दैट.
हम्म हम्म बनाए।
बनाए हैं। मैं again I have a strong conviction in this market that every time पैसे बनते हैं, पैसे बने हैं, पैसे बनेंगे। एंड क्या होगा वो आपके हाथ में है, वो मेरे और विवेक के हाथ में नहीं है, किसी एनालिस्ट के हाथ में नहीं है, क्योंकि उस वक्त आपको कोई नहीं आके बताएगा, क्योंकि when the going gets good then nothing succeed like success. उस वक्त जब वो वो जो वो जो कंडीशनिंग तेजी की चलती है ना, मतलब there something called valuation Vivek, there something called, कोई कंपनियां अच्छा कर रही हैं, सोना नहीं बना रही हैं, मतलब there there has to be an alpha generation, उसका रीजन होना चाहिए, तब वो सारी चीजें आती हैं। I can understand, for example मैं कितने एग्जांपल दे रहा हूं, अब टाटा मोटर कोई भी, मतलब there are so many stocks अच्छा कर रहे थे, अच्छा कर रहे हैं, अगर वो मतलब पांच गुना बढ़ गए, सात गुना बढ़ गए, दिस, अब मैं सात गुना के बाद अगले सत्रह गुना की बात करता हूं, ये हर बार नहीं होती क्या विवेक?
हम्म हम्म
कि अब अगला भाव तो ऐसा आ जाता है तो मतलब छोटा छोटा टारगेट ही नहीं आता।
अब बट सर फिर अब हम लोग तो अडानी जैसे स्टॉक ही मिस कर जाएंगे।
हाँ वो भी है, मतलब कुछ कुछ स्टोरीज अदानी जैसी भी बनती हैं, बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, दो तीन साल में जो वेल्थ क्रिएट हुआ है जो वहाँ पे।
लेकिन उसमें विवेक मेरा मानना यह है कि इतना लंबा ना आ, कोई मतलब even if there is a bigger target in many stocks, इतना कोई रख नहीं पाता।
हम्म हम्म हम्म
मतलब even the best of the retail और द बेस्ट ऑफ, क्योंकि कहीं ना कहीं तो मैं नहीं भी होऊंगा तो कुछ ना कुछ लोगों को तो समझ आती है कि टेन टाइम्स मनी हो गई, ट्वेंटी टाइम्स हो गई, तो बुक करता है। इतना लंबा कोई ना रख नहीं पाता। अब जैसे for example you get lot of messages from, मतलब वो जो एक हाँ व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी से आते हैं कि आ, आ, मतलब ये मैं कई बार रिपीट कर चुका हूँ, कुछ लोगों ने सुना होगा, कुछ ने नहीं सुना होगा कि if ten thousand invested SIP in nineteen nineties now multi crores और समथिंग लाइक दैट, तो टेन थाउजेंड मतलब मैं नाइनटीन नाइनटी में मेरी और आपकी सैलरी शायद पंद्रह सौ रुपये अठारह सौ रुपये होती थी, तो मैं टेन थाउजेंड कैसे लगा सकता हूँ?
व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी। <laughs> हाँ।
Okay let's do a reality check के दो हज़ार या दो हज़ार एक में भी, आज से बीस बाईस साल पहले, विच इज़ मतलब रीजनेबल टाइम फ्रेम कि वहाँ से भी मैं कर लूँ, तो भी शायद मेरी सैलरी पच्चीस हज़ार होती थी, पच्चीस हज़ार में भी मैं दस हज़ार का सिप तो नहीं लगा सकता ना।
हाँ।
तो ये पैसे कैसे बने?
हम्म
मतलब ये तो व्हाट्सएप पे ही बने, मेरे रियलिटी में नहीं बने। देन यू हैव अनदर वो दैट नाइनटीन नाइनटी में विप्रो इन्फोसिस और वो सब किसी ने लिया हो के वो सब, तो वो सब हो गया।
विप्रो <laughs> हाँ।
जिसने भी कभी भी कोई भी स्टॉक लिया हो वो दस परसेंट बीस परसेंट पचास सौ दो सौ बिक गया होगा।
हाँ।
आज तक कौन रख सकता है?
बिके गई। खाली वो प्रेम जी का ड्राइवर रखा था।
और हाँ <laughs> तो वो कुछ तरह का, लेकिन रियलिटी क्या है?
क्योंकि वो पीछे बैठे थे उनको पता था क्या हो रहा है।
आज अगर मैं रीजनेबल इन्वेस्टिंग भी लॉन्ग टर्म की बोलूँ, पाँच साल पहले का D H F L I bull housing Yes Bank A D A G group P N B were bad stocks आज आप, आज पाँच साल पहले की आप अगर आप न्यूज़ आर्टिकल इंटरव्यू उठा के देख लो, हम सब लोग कहीं ना कहीं वो रिकमेंड कर रहे होंगे और तब भी कह रहे होंगे लॉन्ग टर्म के लिए डीएचएफएल ले लो, ये तो कितना हो जाएगा, सब ये लॉन्ग टर्म, क्योंकि लॉन्ग टर्म सेफ़ है।
हम्म। पाँच साल पहले के न्यूज़ आर्टिकल्स निकालेंगे तो हाँ। हम्म।
लॉन्ग टर्म आगे पूछना नहीं, आज पाँच साल मैंने कहा आपको पता ही नहीं मैंने क्या कहा है पाँच साल पहले, नो अकाउंटेबिलिटी। लॉन्ग टर्म का तो देना तो, क्योंकि याद आदमी का लगता है बीटीएसटी क्या दी थी, एसटीबीटी क्या दी थी, एक्सपायरी कॉल क्या दी थी, महीने की कॉल क्या दी थी। जो सेफ़ लोग हैं वो लॉन्ग टर्म देते हैं।
हाँ।
किसने देखा लॉन्ग टर्म पता नहीं। आप मुझे बताओ मेरी लॉन्ग टर्म कॉल्स, विवेक याद है कोई?
नहीं मुझे तो मैं तो लॉन्ग <laughs>
नहीं याद है मेरे को, पाँच दिन पहले की शायद याद होगी आपको। तो ये तो लॉन्ग टर्म तो बहुत सेफेस्ट चीज है लॉन्ग टर्म। तो ये क्या खराब स्टॉक्स थे?
हाँ।
ये भी किसी ने रखे हुए थे ना।
हम्म।
रियलिटी है ये सबके पास पड़े हैं, वोडाफोन आइडिया सबके पास पड़ा है, भेल सेल सबके पास पड़ा है। ये बैड स्टॉक्स तो नहीं थे यार, आज भी खराब स्टॉक्स तो नहीं है।
हम्म।
तो ये ना, ये अच्छा स्टॉक, ये लॉन्ग टर्म, ये मतलब रियलिटी में ऐसा नहीं होता है। ये it is too good to be true. ये एक वो जो एक, वो एक बॉलीवुड नजर आता है ना, मूवी देखने जाते हैं ढाई तीन घंटे की, I relate to something like that, that you get carried away, ये बट रियलिटी में एक दो परसेंट होंगे, but that's not my the population I deal with.
हाँ।
मैं तो नाइन्टी परसेंट ग्राउंड पे जिन लोगों से मिलता हूँ, मेरे को तो उनसे, उनके लिए सोचना है, उनके लिए करना है या उनके लिए कैसे होता है। तो ये सब, तो ये, ये सब भी आप देखो, ये रियलिटी है। ये रियलिटी है कि आज आप बात करो अपने पचास लोगों से, फोर्टी नाइन पीपल will say इन पांच सात में से कोई ना कोई पोर्टफोलियो के पास होगा।
हम्म।
और आप पांच हजार लोगों से पूछो तब का विप्रो इन्फोसिस है तो नहीं है।
हम्म।
हाँ, अठारह सौ वाला इन्फोसिस है लोगों के पास अभी जो हुआ था, लेकिन वो वाला नहीं है किसी के पास।
हम्म। हम्म।
सो, मैं कैसे बोल दूं इस चीज के लिए, मतलब how are you tell me, I mean let's be on the other side of you convince me. जो आप बोल रहे हो वैल्यू इन्वेस्टिंग, ये जो मैंने एग्जांपल्स दिए, आई मैं हम तो मतलब ये बिल्कुल नॉर्मल बातचीत हो रही है, आप मुझसे आर्ग्यू करो, you you prove me wrong,
हम्म। मैं नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मैं खुद ये चीज़ बिलीव करता हूँ, in long term everyone is dead.
तो फिर हाँ बस लॉन्ग टर्म तो नॉन अकाउंटेबल चीज है कि जो आदमी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाहता and he doesn't want to be accountable, और वो वो लॉन्ग टर्म बोल दो, क्योंकि लॉन्ग टर्म तो मतलब डेफिनेशन ही इतनी ग्रे है कि आप you can't say anything.
Finally Sir देखिए, मैं ना बार बार एक बात में लेके आऊँगा आपको, ये सारी बातें ठीक है, और कुछ लोग मेरे जो लर्नर्स हैं ना वो देखिए अभी कंफ्यूज भी हो रहे हैं, मैं देख पा रहा हूँ। मुझे बताइए, आप तो रिटेल इन्वेस्टर का साइकोलॉजी इतने अच्छे से समझते हैं और आपको पता है कि वो लोग नुकसान करते हैं because of X Y Z reason. अब उधर चलते हैं, अरे कोई पैसा तो कमा रहा होगा ना, कैसे कमाते हैं, कमाने का भी फॉर्मूला बताइए कि कैसे हम कमाएं फाइनली।
अच्छा, और एक चीज़ ना, आ, मैं एक और चीज़ क्लैरिफाई करता हूँ Vivek, this is also important learning for me.
हाँ हाँ। हाँ।
अ, हमेशा ट्रेड तो बराबर का होता है, कोई कोई लेता है कोई बेचता है।
हाँ।
तो कई बार मुझसे ना ये बहुत लेमन लोग पूछते हैं, सर कोई तो कमा रहा होगा ना, कोई तो कोई कोई तो कमा रहा होगा।
हाँ हाँ वही। हाँ।
तो उसका आंसर एक ना मैं एक, एक मतलब शायद आपने समझाया भी किसी ने, लेकिन मैं बहुत तरीके से एक समझाता हूँ कि पैसा सब तब कमाते हैं जब मार्केट कैप बढ़ता है और सब गवाते हैं जब मार्केट कैप घटता है।
हाँ। करेक्ट करेक्ट
तो इसमें सब भी आ जाते हैं, ऐसा नहीं है कि कोई कमा रहा है। For example I I tell you कि अब सेल का एग्जांपल, सेल मेरा कोई मतलब कोई फेवरेट स्टॉक नहीं है, वो एग्जांपल मैं बार बार दे रहा हूँ क्योंकि वो रूटीन में बात होती है।
हाँ। वो आएगा ही वो।
अब वो चालीस रुपए का जिसने सेल लिया हुआ था उसने साठ में बेचा, पैसे बनाए।
हाँ।
साठ वाले ने अस्सी में बेचा, पैसे बनाए। अस्सी रुपए से सौ रुपए वाले ने बेचा, पैसे बनाए।
हाँ।
सौ से एक सौ बीस ने लिया, पैसे बनाए। तो अब सबने पैसे बनाए, किसी ने भी, किसी ने लिया किसी ने बेचा, किसी को तो नुकसान हुआ, नुकसान किसी को नहीं हुआ, सबने प्रॉफिट बनाया क्योंकि सेल का मार्केट कैप बढ़ा।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
सो दिस मिथ जो ये लोग सोचते हैं ना कि अगर कोई कमा रहा है कोई तो गवा रहा है, नहीं।
बस सर डेरिवेटिव में तो यही होता है।
हाँ एक मिनट, मैं अब उसमें भी आता हूँ डेरिवेटिव में भी।
हाँ हाँ हाँ।
तो मैं अभी रिवर्स एग्जांपल, अब ऐसा टाइम आ रहा है 120 वाले जिसने लिया उसका 100 में कटा, 100 वाले का 80 में कटा, 80 वाला अब 70 रुपए देख रहा है, सबको लॉस हो रहा है।
हाँ ठीक है। हाँ। हम्म।
अब वो ये कहेगा कि किसी को तो प्रॉफिट हो रहा है, नहीं हो रहा क्योंकि मार्केट कैप घट रहा है।
हम्म।
तो ये एग्जाम्पल आप सब लोगों को बहुत जरूरी समझना है क्योंकि हर आदमी मुझसे, हर लेमैन, हर ग्राउंड पे पूछता है कि सर कोई तो पैसे बना रहा है और कोई तो किसी के जा रहे हैं, but there are times, the only time we make all make money when market cap, the entire market cap of the country of ये पूरा का पूरा stock market का मार्केट कैप बढ़ता है, तो एक टाइम आता है सब पैसे बढ़ाते हैं, जिसमें बुल रन आता है, जब नीचे आता है सब गंवाते हैं क्योंकि मार्केट कैप घट रहा है।
हम्म।
तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है समझने की। लोगों को ना दिल में तकलीफ होती है कि कोई तो बना रहा है, अगर मैंने लिया कोई, क्योंकि ट्रेड तो बराबर का है ना, अगर एक लाख सेल ट्रेड हो या किसी ने लिया किसी ने बेचा है, but it is the theory of market cap.
हम्म।
When market cap goes up everybody will make money, नीचे आएगा सबके पैसे जाएंगे।
Got it.
तो अब smart money, smart investor, smart money वो है जो उस चलती हुई गाड़ी में कहीं ना कहीं ऊपर जाते हुए अब जब नीचे आनी शुरू हो गई तो दिख गई ना नीचे, अब सबके पैसे जाने लग गए ना।
हाँ। हाँ।
आपका पोर्टफोलियो जब आप देखते हो कि पहले तो मैं लेता था एक, एक दिन में बिक जाता था, मतलब एक टाइम आता है बुल रन पे एक घंटे में बिकता है, एक दिन में बिकता है, फिर एक टाइम मतलब वो चलता रहता, मतलब ये शुरू रिवर्स होता है कि पहले मैं पोर्टफोलियो लेके बैठा रहता था, मेरा बिकता नहीं था, सडनली बुल रन आया, बुल रन आया कि अब यार वो मेरा वो पुराना पोर्टफोलियो हिलने लग गया, और एक टाइम ऐसा आया कि वो बिक गया।
हम्म।
उसके बाद मैंने कुछ लिया, एक मतलब पहले तीन साल नहीं बिकता तब तीन महीने में बिक गया, फिर एक महीने में बिक गया, फिर पंद्रह दिन में बिकने लग गया, हफ्ते में बिकने लग गया, एक दिन में बिकने लग गया, शाम को लो सुबह बिकने लग गया।
हाँ करेक्ट है।
ये टाइम आया। अब यही टाइम रिवर्स होता है क्योंकि जब आप आप कर रहे हो, अब यार वो एक घंटे वाली चीज ना दो दिन में बिक रही है, अब मैं जो ले रहा हूं ना दो दिन वाली, वो दस दिन में भी भाव नहीं आ रहे। अब दस दिन वाली यार एक महीना हो गया तो अगली एक्सपायरी हो गई, दो बार रोल ओवर कर चुका हूं, आखिरी दस तक आ रही है आपको, कोई चाहिए आशु आपको? कोई विवेक चाहिए आपको? दस्तक आ गई है, जो चीज थी वो साइकिल हो रही है, जो चीज आपके साथ होती थी, जो हफ्ते में बिकती थी वो नहीं बिक रही अब, अब वो पोर्टफोलियो बन रहा है आपका। इसमें, इसमें कौन सी रॉकेट साइंस है? You don't need any advice, it is just the experience I am sharing. आपको पता चल जाएगा अब मेरा माल फंस रहा है, अब ये पोर्टफोलियो बन रहा है। फिर उस वक्त हमारे को कंफर्ट क्या आता है, नहीं यार ये तो आशु की कॉल है, नहीं ये तो विवेक ने बोला हुआ है लॉन्ग टर्म, नहीं विवेक की चार पुरानी बहुत अच्छी थी, अरे नहीं यार आशु की गलत कैसे हो सकती है, आगे पीछे करके भाव आ ही जाएगा।
अलग तो हाँ, वो तो है, हाँ, वो तो है।
और सबसे बड़ा कंफर्ट, पैसे बनाए हुए हैं।
पैसे बनाए हुए, पुराना पैसा बना हुआ है।
सो ये, ये फिनोमिना बता रहा हूं, ये और आज नहीं, ये पिछले 25 साल से हो रहा है, अगले 50 साल भी होगा। तो आज के इन्वेस्टर्स अगर ये इस चीज को समझ सकते हैं कि ये आपको साइकिल समझ आएगी कि वो साइकिल बढ़ती जा रही है और पोर्टफोलियो बनता जा रहा है, निकल नहीं रहा, that is a big signal to you कि भाई निकलो निकलो निकलो। और वही है, जब आपका प्रॉफिट 5 10 15 20 25 कुछ भी घर ले जाओ यार, लेके जाओ प्लीज यार, ये मार्केट ने अपॉर्चुनिटी दी है और आप अगर आप मतलब बी लकी यार।
सब मेरे को ना एक कंप्लेन है, खासकर जो टीवी में आते हैं ना उनसे एक कंप्लेन है, हर समय ये बात बोलना this is the time to book profit, ये लेवल अब टूट गया प्रॉफिट बुक कर लो।
हाँ बोलो।
ये एजम्पशन क्यों रहता है कि सामने वाले के प्रॉफिट ही हो रहा है और वो हमेशा प्रॉफिट ही बुक कर रहा है? ये क्यों नहीं आप लोग बोलते हैं कि ट्रेड बुक कर लो, क्योंकि लॉस भी तो हो रहा है, उसको लॉस बुक करने भी तो बोलिए आप।
नहीं ये तो मेरा इसका, मेरे पास ऑनेस्टली इसका आंसर नहीं है। जो आप कह रहे हो ठीक कह रहे हो, <laughs> जो आप कह रहे हो ठीक कह रहे हो कि प्रॉफिट, मैं तो कई बार खुद ही कहता हूँ कि प्रॉफिट बुकिंग तब हो। अब आज अगर थोड़ा सा मार्केट ऊपर जाएगा, मतलब सी फॉर एग्जाम्पल अठारह साल, अठारह हजार पे लोगों ने लिया, फिर सेल का एग्जाम्पल देता हूँ, चलो <laughs> मतलब, मतलब एक समझ आ जाएगा।
हम्म।
अब सेल 120 से आ गया पैंसठ रुपए, अब पैंसठ से आएगा पिचहत्तर रुपए, पिचहत्तर से नीचे 70 आएगा तो लोग बोलेंगे प्रॉफिट बुकिंग।
हम्म। हाँ।
किसको प्रॉफिट हो रहा है यार, वो 70 वाले को हो रहा है, वो बुक कर रहा है, बाकी तो सब ऊपर, किसको प्रॉफिट हो रहा है?
<laughs>
हाँ वो, वो पैंसठ वाला 75 पे सोचा कि मेरा लॉस 30 रुपए नहीं तो 20 रुपए है, तो मैं थोड़ा कम लॉस बुक कर रहा हूँ। तो ये I think it is more of a, कई बार वो हैबिट से निकल जाता है, it is not that they mean. कई बार होता है ना कि अब मार्केट अच्छा चल रहा था तो क्यों है, तो profit booking I think it is more of a, शायद तकिया कलाम कह सकते हैं, या कई बार वो
सब मुझे लगता है ये बायसनेस है, मुझे संभव फील होता है कि आप ये कम्युनिकेट कर रहे हैं कि देखो मैंने प्रॉफिट ही तुमको दिलवाया है और अब उसको तुम बुक कर लो।
नहीं, आई थिंक वो ऐसी जो मतलब नहीं, वो ना मुझे लगता है कि एक ना <laughs> जेनरिक स्टेटमेंट होती है कि मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग देखी जा रही है तो शायद ये भी काम हो रहा है, इसलिए वो it is more of a generic statement.
चलिए ठीक है।
इतना, इतना मैं मतलब, और मेरे पास बहुत सारे मुद्दे हैं जो गलत वाले हैं, ये इसको मैं इतना नहीं मानता हूँ, but yes I think it is more of a तकिया कलाम जिससे वो बोल देते हैं।
<laughs> अच्छा, अच्छा, ठीक।
नहीं तो प्रॉफिट बुकिंग तो बुल मार्केट में होती है, जब ऊपर चल रहा है तो मजा आता है प्रॉफिट बुकिंग का। आप बोलो अदानी में प्रॉफिट बुकिंग आई है, हाँ तो, तो बात है कि मतलब टॉप रेट पे खड़ा हुआ है तो प्रॉफिट बुकिंग आई है, अगर थोड़ा घटेगा तो 100% this is the true statement what you see.
हाँ, हाँ।
जो स्टॉक्स पहले ही फंसा हुआ है सबके, उसमें क्या प्रॉफिट बुकिंग आएगी? उसमें तो क्या क्या नई वाली लॉस बुकिंग आई है, अब अब नया वाला थक गया, टायर्ड बुल सिंड्रोम्स, कि अब जो बुल थक गया वो, वो काट रहा है शायद, इसलिए।
हाँ, वही।
सर exit strategy पे थोड़ा और बात करते हैं, ठीक है। अब सपोज uh, मैंने कुछ स्टॉक, हाँ हाँ
वैसे एक सेकेंड, सॉरी टू इंटरप्ट, मैंने 90% exit strategies बताई हैं, मतलब एंट्री स्ट्रेटेजी तो बताई ही नहीं है, हम बात ही exit strategy पे कर रहे हैं वैसे तो।
हाँ, नहीं। <laughs> नहीं नहीं बात सही है, पर मैं थोड़ा सा और निकालने की कोशिश कर रहा हूँ आपसे। क्या मेरी आदत है, निकलवाओ और जितना निकाल सकते हैं। बिकॉज एग्जिट पे देखिए मुझे ना बहुत लोग मिले नहीं जो बात करते हैं। आप बात कर रहे हैं, मुझे इतना अच्छा लग रहा है बिकॉज मैं कब से बोल रहा हूँ एग्जिट सीखो, एग्जिट सीखो।
एग्जैक्टली।
तो सर एक बार मैथमेटिकली इसको डिफाइन करते हैं। आपने कहा था कि पोर्टफोलियो में जब आपको दिखने लग जाए कि अब वो थकान आ रही है, तो ये तो हो गया कि गट फीलिंग, एक वो दिखना, एक होता है कुछ अगर साइंस अगर हम बना सके कि ये हो तो एग्जिट कर लो। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ कि निफ्टी जब 200 मूविंग एवरेज के नीचे गया था, मैं तब से बोलना चालू कर दिया कि भैया एग्जिट कर जाओ एक बार, बाद में ले लेंगे, महंगाई तो लेना होगा, कोई दिक्कत नहीं है, बट 200 डीएमए के नीचे चला गया ना एक बार तो एक्सेप्ट करो उस रियलिटी को। ऐसा कोई हम साइंस अगर बता सकें, कोई स्टॉक में कोई मूवमेंट देख के, कोई, अ, कोई डिलीवरी डेटा, वॉल्यूम डेटा, मुझे नहीं पता आप क्या साइंस यूज करते हैं एग्जिट के लिए,
यार विवेक, ये ना बहुत ही मुश्किल क्वेश्चन आपने पूछ लिया है, क्यों क्योंकि मेरे पास ना ऐसी कोई साइंस नहीं है ऑनेस्टली।
इसीलिए तो हाँ। <laughs>
ऑनेस्टली कई बार मुझे लोग कमेंट किया आप चार्ट कौन सा देखते हैं, मैं देखता सब कुछ नहीं। I am the best thing is I am blessed with a very good analyst around me. So there are a lot of good people around me, good analysts, good derivative analysts.
hmm
I keep seeking different different data points from them.
hmm हम्म
लेकिन मैं ना एक एक थ्योरी जो जिसको बात करता हूँ ना, वो एक ओनरशिप थ्योरी है, my ownership theory, which is a long short, long term long short data, मैं उसको ना बहुत वैल्यू देता हूँ।
हम्म
उसका मैं अब आपको एग्जांपल देता हूँ, जब सिंस आपने इतना एक बिल्कुल एग्जैक्ट प्रिसाइज टाइप का क्वेश्चन पूछ लिया है, क्योंकि मैं डेटा से भागने की कोशिश करता हूँ because I don't believe in technicals and I don't follow them, तो इसलिए मैं थोड़ा सा भागने की कोशिश करता हूँ, बट सिंस आपने पूछ लिया है, अभी मैंने फेब्रुअरी में एक प्रेजेंटेशन बनाई थी पेरिल्स ऑफ बुल मार्केट, तो उसमें ना मैंने एक इंस्टीट्यूशनल और रिटेल का सारा प्रेपोजिशन बनाया था।
हाँ। हम्म
उसमें मैंने एक चीज़ देखी कि जो हमारी long term long short single stock future long short ratio है ना, वो जो पिछले पाँच साल का एवरेज है वो 3.77 वर्सेस 1 थी।
हाँ, ये क्या हुआ सर?
हाँ, this is a very interesting data कि 3.77 मींस मतलब फोर इज टू वन मान लेते हैं राउंड फिगर के लिए, अंडर चार चार लोग लॉन्ग है, एक शॉर्ट है, या चार फ्यूचर प्लस है और एक फ्यूचर शॉर्ट है।
हम्म हम्म ठीक है, ठीक है। ये कैसे कर दे, देख सकते हैं आप?
देखते हैं
मतलब ये एक एस्टिमेशन है, देखो एक्सचेंज तो बताता नहीं है डेटा।
एक ये आ, मतलब आ, हमारे इंस्टीट्यूशनल एनालिस्ट हैं जो निकालते हैं और मुझे, हाँ, ये ये सिंगल स्टॉक फ्यूचर, इसको हम इसको एसएसएफ कहते हैं, ये इंडेक्स के लिए नहीं है, ये सिंगल स्टॉक के मतलब जो एक बायसनेस है, रिटेल हमेशा लॉन्ग ही रहता है, पब्लिक लॉन्ग रहती है ना, मतलब ओके, इसको अब उस तरह से बोलते हैं, मतलब जो ओवरबॉट ओवरसोल्ड की स्ट्रैटेजी होती है कैसे होती है।
अच्छा बोलो, और ये आप स्टॉक स्पेसिफिक बोल रहे हैं? okay, सिंगल स्टॉक, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ, करें, हाँ हाँ हाँ,
डेरिवेटिव्स का डेटा तो एक फिक्स है, राइट?
हम्म।
ओपन इंटरेस्ट फिक्स है कि मतलब ये हजार शेयर ट्रेड होने हैं, हजार है, हजार लॉट ट्रेड होने हैं।
हम्म हम्म हम्म
अब किसी ने हजार खरीदे, किसी ने हजार बेचे हैं, या 500 खरीदे हैं, 500 बेचे हैं, तो हम ओवरसोल्ड, ओवरसोल्ड और ओवरबॉट कैसे बोलते हैं?
हम्म हम्म हम्म।
मतलब now this is my reverse question to you, मैं आपसे सुनना चाहता हूं, फिर मैं अपना आंसर दूंगा।
वो तो प्राइस बिहेवियर के साथ उसको ओपन इंटरेस्ट को क्लब करते हैं।
नहीं, मैं, मैं इसको मानता हूं कि 100 लोगों ने काम किया हुआ है, 10 ने क्या किया, 90 ने क्या किया हुआ है।
अगर नहीं, हाँ, ओके,
ये 90 पैसे नहीं बनाएंगे, ये 10 बनाएंगे।
हाँ, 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 हाँ,
This 10 is smart money. It could be मतलब so called operator, F I Is, domestic institution, strong hands, H N I, नाम कुछ भी दो, 10 versus 10, who are these 10 people?
हम्म, हम्म, हम्म,
ये 10 90, कोई प्राइस इंटरेस्ट मुझे ओपन इंटरेस्ट कुछ नहीं देखना होता।
हाँ, हाँ,
10 90, if I am able to identify long short में वो क्या, क्योंकि पब्लिक ने क्या किया है, अगर सारी पब्लिक माइनस है तो शॉर्ट कवरिंग आती है, सारी कवरिंग लॉन्ग है बुल लिक्विडेशन होता है।
हम्म, हम्म,
So public is 90 and the other side is 10. That other side is some other side which I don't, I, I call it smart money, जिसके अंदर सब कुछ।
करेक्ट,
तो मुझे स्मार्ट मनी के साथ रहना है कि वो क्या कर रहे हैं ये। अब सिंगल स्टॉक फ्यूचर तो प्लस ही रहता है, तो single stock future long short ratio थी 3.77 is to 1।
हाँ, हम्म,
Every stock मतलब by and large 3.7 plus 1, this is the 5 year average.
Okay,
Covid में बढ़ने लग गई है, ठीक है, कोविड में बढ़ने लग गई 4, 4.5, 5, 5.5, 6, 6.5, 7, 7.25।
हम्म,
कोविड के बाद अभी जब ये नवंबर दिसंबर में जब मैंने डेटा देखना शुरू किया, that single stock future, uh, ratio started coming at seven is to one.
हम्म,
मतलब इतना लॉन्ग बायस मार्केट में बढ़ रहा था, सेवन इज टू वन, इतना long bias, that started giving me extreme discomfort. Now this is the time you can not time it, but ये आपको बहुत बड़ा सिग्नल आ गया, दैट कंफर्ट आ गया, मतलब इतना कंफर्ट आ गया लोगों को मार्केट में, इतनी कॉम्प्लेसेंसी आ रही है कि ये अब इस मार्केट में कुछ ना कुछ होने वाला है। सो दिस इज द, अगर आप exactly precise data point, and you know what was this on, budget अच्छा आया था, फर्स्ट फरवरी बजट अच्छा था, हम भी बजट में होते हैं।
हम्म, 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 हम्म,
सेकेंड फरवरी को ये रेशियो पता क्या थी, टेन इज टू वन,
अरे बाप,
क्योंकि बजट अच्छा था। Ten is to one, sure short recipe of a disaster. और फरवरी की क्लियरिंग याद है आपको, कितना टूटा था, मतलब इतना मेजर सेल ऑफ आया था, इतना मेजर सेल ऑफ आया था फरवरी के अंदर। वो जो फरवरी की एक्सपायरी, क्योंकि मेरे तो एक्सपायरी सब याद है, मतलब काम ही एक्सपायरी का है, तो फरवरी, उसके बाद फिर यूक्रेन रीजन बन गया, मार्च, ये वो सब, इतनी प्रॉब्लम आई कि वो सब का सब जो मेजर लॉसेज अगर फ्यूचर्स वालों को हुए हैं, द, द फरवरी मार्च में हुए हैं। उसके बाद ये जून तो डिफरेंट था, but February March this was the time. और मई में सेल इन मई और, go away, तब को सबको ऐसा नहीं नहीं ऐसा नहीं है, this time May would be different, वो मई में फिर होगी।
Go away.
So I am telling you this is one data which was giving me extreme. अब ये, ये इसी इस डेटा को और भी इंस्टीट्यूशनल पार्टिसिपेशन कितनी है, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन का शेयर कितना है, ये सारी चीज़ें ना थोड़े थोड़े टाइम ले। इट इज़ नॉट दैट कि ये तो क्योंकि वेंसडे थर्सडे की गेम तो टोटल ओपन इंटरेस्ट पे है, फिर वही पब्लिक ने लॉन्ग शॉट किया हुआ है, कॉल अगर फ्रस्ट्रेशन में कॉल ज़्यादा बिकी है तो एक दिन के लिए तो रॉन्ग होना है उन्होंने, एक दिन के लिए रॉन्ग होना है उन्होंने, कल परसों की मार्केट डिफरेंट होगी, अगर पुट ज़्यादा शॉर्ट की हुई है तो एक दिन के लिए उधर रॉन्ग होना है। It is only data data driven. तो कई बार उधर सब कहते हैं कि एक दिन में आप क्यों चेंज कर रहे हो, एक दिन में क्यों, क्योंकि ये आज की गेम है, ये वीकली गेम को अलग मान के चलो, मंथली को अलग मान के चलो, और ये so this data gives gives me lot of insight which I follow, which is called an ownership theory in my, जो लोग शायद मतलब it because it it doesn't work on BTST, it doesn't work on STBT, it doesn't work on Friday Monday, it works over a period of reasonable period of time. So जो आप अगर रिटेल इन्वेस्टर की बात कर रहे हो तो उसके लिए तो बहुत अच्छा डेटा है ना, क्योंकि अगर भाई ऐसा टाइम आ गया है कि अब कोशिश करो निकलते जाओ निकलते जाओ, अब थोड़ा नॉइस को इग्नोर करो, अब फोमो में मत आओ, क्योंकि आप बेचोगे थोड़ा सा बढ़ेगा, आप नहीं लोगे तो बढ़ेगा, आपको मतलब फोमो होगा यार मैं मिस कर रहा हूँ, मैं मिस कर रहा हूँ, कुछ नहीं होता है, छोड़ दो, मिस कर दो, इतना मिस कर लिया। तो ये डेटा इतना ज़्यादा मतलब डेंजरस हो गया था मेरे लिए कि I was like a sure shot कि it is only a matter of time कि कब ये नीचे आना है। And you have seen what has happened. Now it has started coming down and now it has come to, it is still above the long term averages, but it has drastically, I mean substantially reduced. So it is giving me some comfort in the recent uh, uh, times. That is why I'm not bearish, too bearish on the market now.
Okay, okay.
Otherwise people think that I'm always bearish, and now is the time that this data is giving me some comfort कि ये टम्बल डाउन हुआ है। तो अब ये डेटा अब आगे से मुझसे पूछने मत लग जाना विवेक, ये डेटा
नहीं नहीं, देखिए ये तो क्वेश्चंस कमेंट में आ गए हैं ऑलरेडी, कमेंट में लोगों ने डाल दिया है कि सर कैसे मिलेगा कैसे मिलेगा। बट मैं एक बात बोल देता हूँ, देखिए शेयर बाजार में ना प्रोप्राइटरी डेटा भी कुछ होता है, लोग होमवर्क कर करके कर करके सालों साल करके एक डेटा निकालते हैं और सबको स्टॉकेज नहीं बना रखा है, सारा डेटा आपके साथ शेयर करेगा। तो ये कॉन्सेप्ट समझिए, व्हाट ही सेइंग कि ओपन इंटरेस्ट, स्टॉक के ओपन इंटरेस्ट का डेटा को स्टडी करके हम जज कर सकते हैं कि बड़े लोग क्या कर रहे हैं और छोटे लोग क्या कर रहे हैं। और जहाँ पर बड़ा पोजीशन बिल्ड हो गया, इसका मतलब छोटे लोग, क्योंकि वो 90% रिप्रेजेंट करते हैं, उन्होंने बड़ा पोजीशन बना लिया है। तो आप कॉन्ट्रेरियन एक व्यू, सर आप ना कॉन्ट्रेरियन बहुत है, आप ऐसा क्यों, आप कॉन्ट्रेरियन क्यों है इतना?
ये एक कॉन्ट्रैक्ट है, हाँ बस ये बस, क्योंकि मुझे लगता है कि जो शॉर्ट टर्म trading है ना वो कॉन्ट्रा से ही पैसे बनते हैं और कोई, और बचते भी कॉन्ट्रा ही हैं बचते।
अच्छा,
अब ये ये मैंने बोला ना क्योंकि ये शायद ये लोग वो करेंगे, but it doesn't work in in 24 hours 48 hours, but on a reasonable time frame period. Reasonable भी लॉन्ग टर्म तो मेरी कोई डेफिनेशन ही नहीं है, but in less than three months this will come true.
हाँ, हाँ,
तो फॉर एन इन्वेस्टर, वो कोई कंपल्सिव इन्वेस्टर तो है नहीं, वो पेशेंस बहुत जरूरी है, क्योंकि वो फोमो उसको कंट्रोल करना है, वो कॉम्प्लेसेंसी कंट्रोल करनी है, वो नॉइज उसको इग्नोर करनी है कि यहां से सुन के यहां से निकालना है।
नहीं मुझे अब अगर नहीं मेरे को डिस्कम्फर्ट है तो मुझे नहीं लेना, मुझे नहीं लेना तो मुझे नहीं लेना। और ये पेशेंस टेस्ट हुई, नवंबर दिसंबर में थोड़ी करेक्शन आई, फिर वापस फिर फिर फरवरी में तो लगा अब तो सब कुछ हो गया। And honestly to be honest to all my clients and all my viewers कि जब ये यूक्रेन uh, उसका वॉर हुआ, आपको याद है कि वो न्यूक्लियर थ्रेट आया था कि न्यूक्लियर वर्ड आया था एंड सडनली 500 पॉइंट्स था।
हम्म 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 या
सो वो एक हफ्ता ऐसा आया था कि डेटा ना थोड़ा सा कम हुआ, तो मुझे एक, एक, एक कुछ दिन, दो तीन दिन के लिए कंफर्ट आया कि शायद वो 16,200 का बॉटम बन गया या जो 16 के कहीं ना कहीं बॉटम बन गया।
हाँ।
बट वो मैंने देखा कि अभी वो अभी ना लोगों के पैसे बहुत बने हैं, दो साल का कोविड ने ना मतलब अच्छा कॉन्फिडेंस दे दिया लोगों को, और ग्लोबली भी ऐसा कुछ नहीं है। अच्छा ग्लोबली गलत भी है तो एक नॉइज और आती है, इंडिया बेस्ट है।
हम्म वो तो है इंडिया देखिए आउट परफॉर्म तो कर रहा है इंडिया।
इंडिया मतलब उस, उस their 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 loss is our gain, उनकी पेन हमारी गेन है, सब है। अब ये कंफर्ट देता है ना, मैं होल्ड करूंगा ना पोजीशन। जब मुझे सारे विवेक आगे बोलेंगे इंडिया बेस्ट है बेस्ट है बेस्ट है, तो मैं क्यों बेचूं माल फिर?
<laughs>
मैं तो ये कंफर्ट देते हैं ना, अरे भाई वो थोड़ा लॉन्गर टर्म है, अगले हफ्ते के लिए नहीं है वो, या अगले पंद्रह दिन के लिए नहीं है। तो उस कंफर्ट में भी लोगों को लॉस हो जाता है क्योंकि उन्होंने ट्रेड पंद्रह दिन के लिए लिया हुआ है और वो बात सुन रहे हैं छह महीने वाली।
हम्म
मतलब आप ये देखिए ना कि आप, मैं कभी कभी हम हम एनालिस्ट भी, मैं मैं देखता हूँ या मतलब ऑब्जर्व करता हूँ कि हम ट्रेड दे रहे हैं एक दिन का, तीन दिन का, और फंडामेंटल तीन साल के बताते हैं।
हम्म हम्म
मतलब मैं मैं I I don't understand this logic. अगर मैं तीन दिन का व्यू दे रहा हूं तो देन वो तीन साल वाले या पिछले तीन साल वाले फंडामेंटल्स का क्यों मैं कम, मतलब कंफर्ट दे रहा हूं या मैं क्यों बात कर रहा हूं, उसका क्या लॉजिक है?
वो नैरेटिव में अच्छा लगता
If if my हाँ नैरेटिव में अच्छा लगता, बट जो भी आपने वर्ड यूज किया उस गलीबल जनता को नहीं पता ना।
हम्म तो एक बार उस वापस से जनता की बात करते हैं, trading की बात करते हैं, एक बार इन्वेस्टिंग को छोड़ देते हैं बिकॉज आपसे trading का बहुत कुछ लिया जा सकता है। तो बहुत लोग हैं जो ट्रेड कर रहे हैं और पिछले कुछ महीनों में trading में जो जिनको मॉडल पता है, खासकर जो ऑप्शंस को यूज़ करके काम कर रहे हैं ना, उन्होंने तो पैसे बनाए, देयर इज नो डाउट।
बिल्कुल भाई,
मैं भी एक दो महीना जो बहुत गंदे मूवमेंट्स है उसमें लग गए होंगे, बट ओवरऑल लास्ट तीन साल में जितने मैं ट्रेडर्स लोग से बात कर रहा हूँ, face2Face में जितने आ रहे हैं, the kind of wealth people have made in options is unbelievable.
एब्सोल्युटली
तो अब एक रिटेल इंडिविजुअल इन्वेस्टर है जिसके पास दो लाख रुपए है, उसने डिस्काउंट बुकर के अकाउंट खोल लिया और बटन चालू कर दिया, उसको बेसिक ऑप्शंस आता है। लार्जली ये लोग ऑप्शंस बाइंग कर रहे हैं क्योंकि यही बोला गया है, मल्टीपल इन्फ्लुएंसर उनको यही बोल रहे हैं कि दूर का ऑप्शन बाई कर लो, इतना सा लगेगा, आने को इतना आ जाएगा, लॉटरी टिकट है। और हमको सब पता है कि मेन पैसा तो ऑप्शन सेलर ही बनाता है। तो एक डिस्कशन थोड़ा टाइम के लिए ऑन trading strategies कि आइडियली क्या फ्रेमवर्क होना चाहिए अगर trading से पैसा बनाना है तो।
ओके। तो इसके लिए वैसे अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है विवेक, आई थिंक, तो इस पे हम एक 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 और सेशन भी कर सकते हैं, एक वर्कशॉप भी कर सकते हैं, बट मैं कुछ कॉन्सेप्ट की बात करता हूँ।
I know, yes, hmm hmm
सी This option trading is very close to my heart, right?
hmm
So I am I I keep on pushing people कि यार ऑप्शन में आओ। ऑप्शन का सबसे अच्छा काम एक है, 365 डेज काम है।
हम्म
निफ्टी आठ हज़ार हो, अठारह हज़ार हो, अट्ठाईस हज़ार हो, ऑप्शन का काम तो मुझे वीकली ऑप्शन में करना है, मतलब मेरा थर्सडे को सब खत्म हो जाता है जो trading है। तो मैं एक कॉन्सेप्ट बताता हूँ आप व्यूअर्स को सबको कि जो मैं यूज़ करता हूँ, जो आप कहते हो इन्फ्लुएंस क्यों कहते हैं कि क्योंकि वो एक psychology, again trading is is a psychology, सब कहते हैं ये।
हम्म
मैं इसको एग्जाम्पल में देके बताता हूँ।
हाँ हाँ
जिस चीज़ से आपको लगता है कंफर्ट कि यार मेरा मैक्सिमम लॉस अब लेने में क्यों लगता है, जब इन्वेस्टर्स को स्टॉक लेते हैं, और सही बात है ना, मेरे शॉर्ट की क्यों सुनेगा कोई, जब उसने 120 का सेल लिया तो जाने में क्या है 120 ना,
हाँ हम्म वही तो है।
100% लॉस हो सकता है, गेन तो 300% भी हो सकता है, होता है ना इस मार्केट में।
हाँ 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 हाँ। हम्म
अब अदानी 1000% भी बढ़ा है तो स्टोरीज तो वही है ना।
हम्म
देखो सब सब इंडस्ट्री में क्रिकेटर आता है, उसको दिखता तो सिर्फ विराट कोहली और धोनी है, नीचे के हजारों स्ट्रगल स्ट्रगलर्स तो नहीं दिखते ना। जो बॉलीवुड में जाता है उसको सलमान खान और शाहरुख खान दिख रहा है, उसको नीचे के स्ट्रगलर्स तो, जो हर इंडस्ट्री में जाता है उसको भी राकेश झुनझुनवाला, वॉरेन बफे दिख रहा है, नीचे के स्ट्रगलर्स तो नहीं दिख रहे ना।
हम्म
तो एक वो एक हमारा ना कि ये वेल्थ जनरेशन ऐसे होती है कि 400% बढ़ गया, 1000, और क्योंकि बड़े हैं, और घटने में ये लगता है कि यार जा क्या सकता है, 100% ही ना, मतलब let's not go with the price, तीस रुपए का तीन सौ रुपए का जा क्यों सकता है, जितना है उतना ही जा सकता है, तो एक कंफर्ट होता है।
हम्म हम्म हम्म
ऐसी ऑप्शन trading में है, जो लेता है उसको लगता है जा कितना सकता है, इतना ही ना, और वो बेचने वाले का अनलिमिटेड लॉस। सो मैं भी ये सबको सबको ये कहता हूँ, for an option trader when I teach और give try to give ज्ञान to an option trader और budding option trader, I said that if you are a buyer of an option, Vivek, if you are buyer on option, you will lose your shirt,
hmm okay.
right? You will lose your shirt. If you are seller of an option, you will lose your house. But historically, it has been a proven track record since Akbar के टाइम से ऑप्शन सेलर मेक्स मनी.
अच्छा, अकबर के टाइम से?
तो हिस्टोरिकली हो गया तो अकबर का टाइम हो गया, हिस्ट्री क्या है, मतलब वही मुगलों के जमाने से, मतलब कुछ भी कह लो, so it is just an example.
अरे
तो वो मुगलों के जमाने से uh, मतलब historically it is a proven fact कि ऑप्शन सेलर मेक्स मनी। और दूसरे तरीके से बताता हूँ, लॉटरी लेने वाला पैसे नहीं बनाता, जो लॉटरी बेच रहा है पैसे वही बनाता है, लेने वाले की किसी नहीं लगी, जो ये लॉटरी आप बोल रहे हो बेचने वाला, but yet it is sounding very simple कि पैसे बनाता है।
ये बात तो सही है।
The entire world revolves around के कैसे बनाता है, जिसके लिए मैंने कहा कि एक, एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है कि क्यों करता है।
हम्म हम्म
लेकिन अब मतलब मैं वो सेशन जरूर करना चाहूंगा क्योंकि now option selling has become even safer than which was three years back, two years back और इवन ए ईयर बैक और even nine months back. So I am a very strong believer in कि दैट ऑप्शन से पैसे बन सकते हैं, लोगों ने बनाए हैं, लाइक you right rightly said, अच्छे बनाए हैं, and this is this can be a consistent income if you work with discipline. And when we'll do special show on this, there are discipline which I follow and for retail. मैं प्रॉप ट्रेडर की बात, प्रॉप ट्रेडर ने तो सबने बनाया, they they very smart traders.
Prop trader का तो काम ही यही है।
आप आप Twitter देखो, यूट्यूब देखो, and there are enough of smart traders. मतलब I I go I mean of certain people the way they trade and they make money, मतलब बहुत पैसे बनाए हैं। बट उस उसको मैंने एक और चीज नोटिस की है, उसको वो जो रेप्लिकेट करना चाहते हैं ना जो क्लाइंट्स में, वो रेप्लिकेशन नहीं हो पाती। मतलब this is my experience Vivek, जो मैंने मतलब with limited knowledge and information that there are so many good prop traders when you, तो क्योंकि शायद the kind of risk, the kind of challenges, the kind of smartness, the kind of speed, the kind of margins, बहुत सारी चीजें हैं, मतलब there are so many ingredients जो वो प्रॉप ट्रेडर के पास है, शायद उसके पास नहीं है। तो वो जब उसमें करना चाहता है या उसको वो समझाता नहीं है, सो आई ट्राई के उसके लिए क्या करना है। तो मेरा वो भी सब्जेक्ट रिटेल का ही है कि एक छोटा जो ट्रेडर है कम पैसों से, पैसे तो चाहिए।
हाँ, हाँ,
अब लोग कहते हैं कि क्योंकि अच्छा कम पैसे होते हैं तो वो लेने लग जाता है।
हम्म, वो तो है ही।
मैं ये कहता हूँ कि देखो, loss is unhealthy, margin is healthy. Loss is unhealthy, margin is healthy. अब मैंने उस दिन टीवी पे ना एक कसिनो का एग्जाम्पल दिया। कसिनो जाते हैं तो वो नए नए लोग आते हैं, पाँच सौ हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये डालते हैं, वो हज़ार हज़ार करके पांच बार हार जाते हैं, पांच इकट्ठे नहीं डालेंगे। साइकोलॉजी है ना। ऐसे ही मार्जिन वो पचास पचास हजार के लॉस दे देंगे, पांच लाख इकट्ठा मार्जिन नहीं देंगे।
हम्म,
तो एक बार margin is healthy, margin is not your loss. कि अगर आप पचास लाख भी मार्जिन डाल रहे हो, उसको ट्रेड जितने पे कर रहे हो, that is not loss, that is margin.
hmm, हम्म,
तो ये एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है इसमें, तो psychologies and discipline, this is a separate topic, क्योंकि मैं इस पे एक डेढ़ घंटा और मतलब we can work around, but this is a very interesting topic. But एक चीज मैं सबको बोलना चाहता हूँ, option is a very very important good tool where money can be made and it is an all season business, all season.
हम्म, हम्म,
तेजी में पैसे बने, मंदी में पोर्टफोलियो अटक गया, अब तो भगवान राम जी आएंगे ऊपर ले जाएंगे तो होगा, नहीं तो मैं बैठा हुआ हूं, कुछ नहीं कर पा रहा हूं, कुछ कर तो क्यों, कुछ करना चाहिए ना, क्या करना चाहिए, ऑप्शंस है ना।
हम्म, हम्म।
और मैं एक चीज और सबको बोलता हूं, बहुत छोटा सब्जेक्ट है मार्केट, बाय और सेल, नथिंग एल्स। बाय ऊपर जाएगा प्रॉफिट होगा, नीचे जाएगा लॉस होगा। सेम इज द ऑप्शन, ऊपर जाएगा प्रॉफिट होगा, नीचे बाय एंड सेल, और कुछ नहीं है। सब सोचते हैं ऑप्शंस बहुत डिफिकल्ट है, ऑप्शन की वो जार्गन जो, जो थीटा गामा वेगा हम यूज करते हैं बहुत डिफिकल्ट है, कुछ नहीं है। हम आपको लेमन लैंग्वेज में समझा सकते हैं, थीटा टी इज टाइम, मतलब वो, वो भी मैं समझा सकता हूँ कि समझने के लिए there lot we can do around that. But all I am saying is कि ऑप्शन जरूर करना चाहिए, don't deprive yourself. And मैं लोगों को भी बोलता हूँ कि अगर आप मतलब इस समबडी सेज ना, जैसे ना एक हम जाते हैं because I am primarily dealing with clients, कहते नहीं अपना तो कैश का काम है, अपने पैसे से कैश का काम है, मैं तो अपना ही लेता हूँ। सो, मैं कई बार कहता हूँ कि ये कोई this is not a smart statement, मतलब आप आप अपने को इगोइस्टिक साइन कर रहे हैं, but this is not a smart statement. That means you are you are not, जो 98% ट्रेड हो रहा है आज का नया आई आई टी और आई एम्स उसके अंदर एल्गो बना के उसमें काम कर रहे हैं, जहाँ पे 5 लाख करोड़ का वॉल्यूम होता है, जहाँ पे दुनिया मतलब रिवॉल्व अराउंड दैट, और उसमें मैं बोलता हूँ कि मैं बहुत मतलब स्मार्ट फील कर रहा हूँ कि नहीं मैं तो वो नहीं करता हूँ, मैं तो कैश में करता हूँ। You you are just depriving yourself from the opportunity जो स्मार्ट लोग यूज कर रहे हैं। अरे you can start with simple hedging and there are so many things जो आप अपने वर्कशॉप्स में जरूर जरूर करते ही होंगे, सब लोग डेरिवेटिव एनालिसिस बताते होंगे, बट शायद मेरा बताने और करने का तरीका थोड़ा सबका अलग अलग होता है, but option is the market which is a must, it's a must be market.
हंड्रेड परसेंट। तो आप कमिटमेंट एक दे दिए हैं बात बात में कि आप नेक्स्ट सेशन भी एक रिकॉर्ड करने वाले हैं।
हाँ, मैं बिल्कुल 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 करेंगे। एंड ऑप्शंस में भी हम uh, मतलब दी दी बेसिक, मैं मतलब उस तरह से बात करूंगा जो basic discipline of option selling है, जिस जिसके बेसिस पे हम करते हैं, या आपने बहुत लोग जानते हैं वो स्प्रेड्स जानना चाहते हैं कि मुझसे स्प्रेड्स भी, that is also theta scalping, it is a way of theta scalping but through a ratio spread, और कुछ भी नहीं है।
हाँ। hmm हम्म हम्म
जो वर्ड है थीटा स्कैल्पिंग, अब वो थीटा स्कैल्पिंग ही आता है, गामा स्कैल्पिंग स्कैल्पिंग तो नहीं होती ना, वेगा स्कैल्पिंग तो नहीं होती ना। सब लोगों, मैंने किस दिन पूछा थीटा स्कैल्पिंग क्यों होती है, बाकी क्यों नहीं होते, तो लोगों को ये भी नहीं पता थीटा, क्योंकि वर्ड जाना हुआ है।
हाँ हाँ।
तो मैं बहुत ना लेमैन और मैं सब, क्योंकि मैं भी ये जानता रहता हूँ, मुझे कभी भी विवेक लर्निंग में शर्म नहीं आती। मैं अपने डेरिवेटिव एनालिस्ट के पास जाके दस चीजें पूछता हूँ, जब दस जार्गन समझता हूँ पूछता हूँ, क्योंकि मेरा क्लाइंट अगर मुझसे पूछेगा, क्योंकि हमें शर्म होती है, कोई चीज नहीं आएगी ना, जैसे क्लास में भी पूछ पूछेंगे ना, जब कुछ क्लास चल रही होती है, हम बच्चे भी होते थे, तो क्लास में ये कौन पढ़ के बताएगा, जो इंटेलिजेंट बच्चा होता था, कभी कोई ये बताता था हाथ खड़ा करके कि मुझे नहीं आता ये, बट मैं वो हाथ खड़ा करके कहता हूं कि मुझे नहीं आता, क्योंकि मेरे साथ पांच लोग और सीखेंगे, या मैं सीखूंगा तो ही सिखा पाऊंगा उनको। तो मेरा हाथ हमेशा ना जानने के लिए कि मुझे बहुत सारी चीज़ें नहीं आती और मैं लेमैन लैंग्वेज में समझना चाहता हूँ, मैं हाथ खड़ा रखता हूँ। एंड एज I said, जो मैंने बीच में बोला कि I am blessed with to be surrounded by so many smart people around me and that is the opportunity I have, and उनसे मैं बहुत कुछ सीखता हूँ और फिर उसको अपनी इंटरप्रिटेशन बना के जो मुझे ग्राउंड पे जाना होता है मैं उसको यूज़ करता हूँ। But option is a must must trade commodity, must trade, क्योंकि वो एक बहुत बढ़िया काम है, उसको अगर ढंग से यूज़ करो तो मतलब it's it's a very good return product. I I I tell people कि वो बोरिंग लगेगा, प्रॉफिट नहीं आएगा, लेकिन रिटर्न प्रोडक्ट है, वो बहुत अच्छा रिटर्न प्रोडक्ट है।
सही है। और ऑप्शंस के अंदर में रिस्क प्रोफाइल, अलग अलग रिस्क प्रोफाइल की strategies है। बहुत सिंपल रिस्क फ्री भी हो सकता है और कॉम्प्लिकेटेड भी हो सकता है।
यस यस,
तो जैसे कि सर ने कहा कि शर्ट भी खो सक खो सकते हैं, घर भी खो सकते हैं, बट कमा भी सकते हैं।
घर भी हो सकते हैं आप, हाँ बिल्कुल कमा भी सकते हैं, फिर भी कमाते ही हैं, कमाते ही हैं।
हाँ, लोग कमाते हैं, कमाने वाले लोग कमा रहे हैं, तो बस सीखना पड़ेगा, तो स्टेप बाय स्टेप
मतलब ये हम सोचते हैं ना कि नहीं यार ये सोशल मीडिया का गिमिक है, नहीं, ये जेन्युइन है। ऑप्शन में लोग पैसे बना रहे हैं, बना रहे हैं, और हमें हमें वो लर्न करना है।
या बस वो लर्न करना होगा सर।
वो मेरे लिए वो लर्निंग और एजुकेशन बहुत जरूरी है। मैं चाहता हूं कि मेरे साथ जो 500 लोग, 5000, 50,000 जो भी जुड़े हैं, जितना जानते हैं, जो भी मार्केट में है, if they follow me, option आना जरूर चाहिए।
हम्म
मतलब this is not a smart thing कि नहीं यार मैं मैं अभी भी ट्रैवल करता रहता हूँ, सब लोकेशन पे जाता हूँ। मैं कल दो दिन पहले रांची में भी था, वहाँ भी क्लाइंट से मिला, हाँ सर ऑप्शंस पता तो है बट करते नहीं है। क्यों नहीं करते? बस वो एक वो कॉन्फिडेंस देना होता है ना, हाथ पकड़ के करना है, मैं करवाता हूँ, कैसे करवाना है, वो एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, वो चेन बनती है। And I try to be that part of that chain.
Ashu sir, data तो आपने एक बता दिया, ठीक है। अब मैंने जो मेरे को आपसे बात करके समझ में लगा है कि आप खाली डेटा ड्रिवन नहीं है, आप एक होलिस्टिकली भी अप्रोच बनाते हैं। तो बियॉन्ड डेटा आप कैसे ये बुल मार्केट का एक एस्टिमेट करें कि बुल मार्केट खत्म हो गया या बुल मार्केट चालू होने वाला है?
ओके, तो इस पे मैं दो मिनट और लूँगा Vivek. I think this is also, this question is very I mean close to my heart, क्योंकि recently I created some presentation which is again I am calling it perils of bull market, और उसके अराउंड मैंने इस डेटा में कुछ चीज़ें ऐड की जो आपने कहा होलिस्टिक।
हाँ,
वो मैंने होलिस्टिक देखा कि how, what is the behaviour of the people, कैसे होता है। एक तो हमने नवंबर दिसंबर से देखा कि मार्केट ना सत्रह हज़ार थी, लेकिन वो सत्रह हज़ार में ही अठारह हज़ार से साढ़े सोलह, फिर सत्रह, साढ़े सत्रह से साढ़े सोलह, फिर सत्रह।
हाँ,
तो स्मार्ट मनी ने क्या करना शुरू किया, मार्केट तो दिखने में वही दिख रही थी लेवल, लेकिन हज़ार पॉइंट फॉल, पंद्रह सौ पॉइंट फॉल, दो हज़ार पॉइंट फॉल, इतना इंट्रा मंथ फॉल बाकी मंथ्स में नहीं था पिछले दो सालों में। So smart money was taking out money, लेकिन वो आदत थी ना कि नहीं वापस हो जाता है, बाउंस हो जाता है, तो वो एक समझ आ गई कि एक ये सिग्नल है। दूसरा, जब जब ऑफ स्प्रिंग्स शुरू हो जाते हैं ना, ऑफ स्प्रिंग्स, सी अल्टीमेटली ना पैसा, जो पहला पैसा मेन बनता है वो हमारा डायरेक्ट सेकेंडरी मार्केट से बनता है, राइट।
ओके,
जब वो सेकेंडरी मार्केट में पैसा बनता है तो मैं बन जाता हूँ हरफन मौला, फिर तो मतलब एक वो टोर अलग हो जाती है हमारी।
हाँ,
फिर हम क्या करते हैं कि फिर हम बहुत, हम अपने आप को एक स्मार्ट समझने लग जाते हैं। मैं उसी सेकेंडरी पैसे से प्राइमरी मार्केट में जाता हूँ, फिर मैं आईपीओज में चला जाता हूँ और बड़ी बड़ी एप्लीकेशन लगाने लग जाता हूँ, अनदर सिग्नल।
हम्म,
और जो मुझे लग रहा था ये न्यू एज जो आ रहे हैं, अल्टीमेटली जितना भी हमने लाइफ में सीखा है, अंडरलाइन इज प्रॉफिटेबिलिटी.
हाँ,
ये वैल्यूएशन गेम हर बार आती है, हर बार जाती है, हर बार आती है, हर बार जाती है। तो वो पैसा मैं प्राइमरी मार्केट में शुरू कर देता हूँ। नहीं यार, प्राइमरी मार्केट में भी एप्लीकेशन लगानी चाहिए यार, बड़े बड़ी एप्लीकेशन फंडिंग होती है, लगानी चाहिए सिग्नल।
हम्म,
उसके बाद वही पैसा, क्योंकि रिटेल क्या करता है कि मैं तो बड़ा बड़ा एसआरएफ या बड़ा बड़ा डी मार्ट या नौकरी ये सब स्टॉक्स नहीं ले सकता हूँ, तो वो थोड़ा पैसा म्यूचुअल फंड में डालता है, क्योंकि वो बड़ा हाई प्राइस स्टॉक, मतलब उस, उसको वैल्यूएशन से मतलब नहीं होता, प्राइस एब्सोल्यूट प्राइस से होता है कि मैं भेल तो मैं पाँच हज़ार शेयर ले सकता हूँ, दो हज़ार ले सकता हूँ, वो नहीं ले सकता हूँ, तो वो, वो म्यूचुअल फंड की तरफ जाता है।
हाँ,
तो म्यूचुअल फंड की भी आप होल्डिंग देख लो, वो सब स्टॉक भी चालीस चालीस परसेंट डाउन है।
हम्म,
फिर वो पैसा कहाँ जाता है, मतलब अब ये तीनों भी हो गए, अब क्या करें, अनलिस्टेड स्पेस में शुरू हो जाता है।
हम्म,
आपने सडनली देखोगे अनलिस्टेड स्पेस इतनी बज हो गई, मतलब। और मैं तो देख रहा हूँ कि मतलब वो, वो कौन सा ये, ये फार फार्मा इजी फार्मा कौन सा है? Pharm Easy Pharm Easy sorry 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 मतलब वो 120 स्टॉक वाला मतलब लिस्टेड लिस्टेड में अनलिस्टेड में ही 50 परसेंट डाउन आ चुका है।
फार्म इजी, हाँ हाँ हाँ, यस,
मतलब Pharm Easy just an example मतलब पेटीएम आया एलआईसी आया, सब कुछ आया, फिर वो जाता है मतलब अनलिस्टेड की तरफ।
या या या
मतलब आप ये सिग्नल्स देख रहे हो कि क्या ये मतलब कॉम्प्लेसेंसी का, चलो ये भी छोड़ दो।
हम्म
उसके बाद मैं जाता हूँ यूएस इन्वेस्टिंग में, क्योंकि मेरा सेकेंडरी में पैसा बना अब मेरा, अरे यार ये यूएस इन्वेस्टिंग भी हो रही है यार, ये मेरा अकाउंट खुलवाओ यार तुम,
<laughs> ये तो ये यूएस
तौबा यार अपनी मार्केट मुझे समझ नहीं आई अभी तक, I am still struggling to understand my market. अब मैं यूएस इन्वेस्टिंग में भी जा रहा हूँ बिकॉज वहां पैसा बनाओ। ये ये आप स्टेप्स देख रहे हो Vivek, now you tell me this steps.
नहीं नहीं बिकॉज
Secondary से प्राइमरी, प्राइमरी से म्यूचुअल फंड, म्यूचुअल फंड से अनलिस्टेड, अनलिस्टेड से दिस यूएस इन्वेस्टिंग। मतलब अब आप अब आप बताओ इसमें मैं क्या डेटा देखूं यार, मुझे बताओ मैं क्या डेटा, सिर्फ मैं अपने आंख खाल खुले करके देखता हूं कि हो क्या रहा है ग्राउंड पे, इसमें मैं क्या डेटा देखूंगा।
नहीं बात सही है सर। एक्चुअली आपका जो सोच है ना, एक, आप है ना आउटलायर्स ढूंढते हैं कि ये एक्सट्रीम हो रहा है एक चीज़, तो वो एक्सट्रीम में आपका एक खुद ही अंदर से फीलिंग आ जाती है कि यार ये सही नहीं हो रहा है। खासकर आप जो लास्ट में बोले ना यूएस इक्विटी वाला, इसको तो लेके मैं ये एक्चुअली यूएस इक्विटी,
<laughs> अरे मेरे को, मुझे is nothing against, it's not about you.
हाँ
अरे मैं अपने मार्केट तो समझ लूं पहले यार।
<laughs> नहीं नहीं बात आपकी सही है। तो दोस्तों ये वीडियो में हमने क्या सीखा, आ, हमने बहुत ही डिफरेंट पर्सपेक्टिव इस वीडियो में देखा है, बहुत ही अलग कॉन्वर्जेशन हुआ है। तो I think see this is market, हर आदमी अपने अपने लेवल पे एक अपना एज क्रिएट करके मार्केट में पार्टिसिपेट कर रहा है। और आशु जी पिछले तीस साल से लगे हुए हैं, तो कुछ तो है ही तभी लगे हुए हैं। तो जो कहा इन्होंने वो समझने की कोशिश की है। और एक बात आपकी मुझे बहुत अच्छी लगती है आशु जी, आप कहते हैं कि अपने हाथ में कंट्रोल लो। ये जो हम लोग की एक पॉइंट पे आदत होती है ना कि हम किसी की सुन लेते हैं या किसी और को पैसा मैनेज करने दे देते हैं, मुझे लगता है आपको लगता है कि जितना खुद हम वो कहते हैं
हाँ, मैं मतलब I I feel see I am not against any philosophy, it is the belief.
hmm
So it my personal belief is कि जो कहीं और देता है ना वो लेजी मनी या वो I think it's a less intelligent money I would say.
हम्म
तो मैं अगर थोड़ा सा समझ के खुद करूं, सी सिर्फ क्या होता है कि हम जैसे कोई म्यूचुअल फंड में लगाता है तो सब कुछ एनएवी के पीछे छुप जाता है, उसको नहीं पता।
हाँ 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 हाँ
लॉस प्रॉफिट तो वहां भी हो रहा होता है, छुप जाता है, यहाँ सारा सामने दिखता है। या यहाँ पे बहुत ईजी है ट्रेड करना।
हाँ
आज मैं सबको कहता हूँ कि कोई कहता है नहीं यार ये मतलब why I am so much fan of equity market, तो कई मुझे आके कहते हैं रियल एस्टेट में पैसे बहुत बने यार मेरे, मतलब वो बड़ा सेफ है।
हाँ हम्म हम्म
तो मैं कहता हूँ सेफ तो ये भी है, मुझे भी कन्विक्शन है इसमें ज़्यादा पैसे बन सकते हैं। इट्स जस्ट दैट कि यहाँ बिक जाता है क्योंकि कन्वीनियंस बहुत है। आज आप कोलकाता, आप कोलकाता में कोलकाता के सारे अपार्टमेंट्स एक्सचेंज में लिस्ट करा दीजिए और उस पर भाव लगा दीजिए बयालीस सौ साढ़े बयालीस सौ आस्क बिड आने लग जाए।
हाँ हाँ
अब देखो बयालीस सौ की चीज कैसे छियालीस सौ में बिक जाएगी, क्योंकि वो कन्वीनियंस ही नहीं है वहां पे।
हम्म।
और इतना जरा कम बना कि जिंदगी में सोचता है कि एक बार डॉक्यूमेंटेशन हो गई रियल एस्टेट की तो अब यार मुझे और कुछ करना ही नहीं है। सो जो, जो कन्वीनियंस है कई बार वही आपका डेविल बन, दैट्स अ डेविल, के इतने कन्वीनियंट है कि चीजें बिक जाती हैं।
हम्म।
Otherwise there are so many success stories के रियल एस्टेट से ज्यादा पैसा इक्विटी मार्केट में ही बना है। So I am, I am convinced about the markets, but वो, वो पैसा ले जाने वाला, रियल एस्टेट का पैसा मैं घर नहीं ले जाना तो घर ही तो खरीदा है और घर को घर में कहाँ लेके जाएंगे, बट इक्विटी मार्केट का घर लेके जा सकते हैं।
हम्म।
सो वो है। सो, uh, जैसे आपने विवेक बोला, I mean on this also, अब ये लोग कहेंगे शायद इतनी जल्दी जल्दी में बहुत कुछ सीखा नहीं, इसी पे हम बहुत कुछ डेवलप कर सकते हैं।
हम्म।
So, uh, we'll keep meeting and we'll try कि हम और भी सब्जेक्ट्स पे या इस पे भी अगर और एलैबोरेशन चाहिए तो we'll talk, and really happy to be amongst all of them.
Thank you, thank you Ashu ji, बड़ा मज़ा आया जितना भी टाइम आज दे पाए आप, thank you so much and will continue the discussion in some other video later, और कॉन्सेप्ट और घुसेंगे और ऑप्शंस को लेके बातचीत करेंगे।
Thank you, thank, thank you for having me. Thank you so much.
Thank you, thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए, लास्ट तक जुड़े रहने के लिए, और अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिएगा और, अ, कुछ नोट वोट बनाइएगा, नोट बना के वो नोट जो उसका स्क्रीनशॉट लेके ट्विटर पे डालिएगा और आशु जी को टैग कीजिएगा, इनको भी अच्छा लगेगा कि चलो कोई तो सीरियसली मेरी बातों को सुन के एक नोट्स बना के शेयर कर रहा है। चलिए bye bye, please take care of yourself, bye.